हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास टेंथ का अगला वन शॉट जिसका नाम है वृत्त। ठीक, आज हम लोग सर्कल का वन शॉट कंप्लीट करने वाले हैं, मतलब कि सर्कल को एक ही लेक्चर में पूरा चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं, प्रॉपर रिवाइज करने वाले हैं। जैसा कि हम लोग काफी वन शॉट पिछले लेक्चर्स में कंप्लीट कर चुके हैं, आप लोग, मैं देख रहा हूं सभी के कमेंट्स भी वहां पर पढ़ता हूं, तो मैं देख रहा हूं कि काफी बच्चों ने वो वन शॉट कंप्लीट कर रखे हैं पहले से। ठीक है, और जिन बच्चों ने नहीं कंप्लीट किए हैं तो वो प्रॉपर उन लेक्चर्स को रिवाइज कर लें, क्योंकि आप अगर उस चैप्टर को डिटेल में पढ़ चुके हैं पहले और उसका आपको रिवीजन करना है तो ये वन शॉट बहुत प्रॉपर डिजाइन है, वेल डिजाइन है, बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन लिए गए हैं। और ये चैप्टर जो अगर हम वृत्त की बात करें स्पेशली, तो वृत्त बहुत आसान चैप्टर है, केवल दो ही एक्सरसाइज है जिसमें 10.1 और 10.2 है, और 10.1 में सिर्फ चार क्वेश्चन दिए गए हैं, वो भी बहुविकल्पी टाइप के क्वेश्चन, मतलब रिक्त स्थान वाले, एक नंबर से क्वेश्चन उस पर बनता है। 10.2 कुल मिला के अगर देखो तो एक एक्सरसाइज है जो मिली जुली, जिससे हमारा लॉन्ग क्वेश्चन भी बन सकता है, शॉर्ट क्वेश्चन भी बन सकता है, अच्छे क्वेश्चन 10.2 से बनेंगे। ठीक है, 10.1 भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक नंबर का तो क्वेश्चन आ ही जाएगा, उससे कुछ ना आए एक नंबर का क्वेश्चन तो कंफर्म है, उससे आएगा ही, और बहुत जल्दी और बहुत आसानी वे में हम लोगों को वो पूरी चैप्टर समझ में आ जाएगा, 10.1 भी और 10.2 भी। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी की। पिछला वन शॉट हम लोगों ने त्रिभुज का पूरा किया हुआ था, आज हम लोग सर्कल के बारे में बात करने वाले हैं, वृत्त के बारे में बात करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं, क्या क्या पढ़ेंगे इस चैप्टर में। अगर हम देखें तो वृत्त में हम लोग दो चीजों के बारे में जानेंगे। वैसे वृत्त का बेसिक तुम लोग नाइन्थ में पढ़े थे, ज्यादा कुछ जरूरत नहीं पड़ेगा आपको, मैं समझा दूंगा जो भी चीजें जरूरत पड़ेगी, आराम से सब चीजें समझ में आ जाएंगी। ठीक है, पहला है कि वृत्त की स्पर्श रेखा। 10.1 में हम लोग क्या जानेंगे, वृत्त की स्पर्श रेखा के बारे में जानेंगे कि वृत्त की स्पर्श रेखा क्या होती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कोई वृत्त है, ठीक, इस पर जो कोई भी एक स्पर्श रेखा खींच दी जाए तो यह है वृत्त की स्पर्श रेखा। कहीं पे खींच दो, चाहे इधर खींच दो, कहीं भी खींची जा सकती है, वो तो कोई दिक्कत नहीं है। तो वो स्पर्श रेखा के बारे में हम लोग पढ़ेंगे 10.1 में। इस पर एक प्रमेय है जो कि इंपॉर्टेंट है, 10.1 प्रमेय भी है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो पूछी ही जाती है। तो इससे लॉन्ग क्वेश्चन जो बनता है वो 10.1 प्रमेय से बनता है। तो 10.1 प्रमेय प्रूफ करने को कभी-कभी आ जाती है, उसकी चर्चा आज हम कर लेंगे। 10.2 है इसके बाद, जहां पर हमें क्या पढ़ना है, 10.2 में भी हमें एक प्रमेय पढ़नी है, जहां पर प्रमेय पर आधारित कुछ अच्छे क्वेश्चंस भी बनते हैं। कह रहा वृत्त के बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाइयों के बारे में हमें एक प्रमेय दी गई है, उन प्रमेय के बारे में चर्चा हमें करनी है। मतलब क्या कह रहा है, कह रहा है एक वृत्त है, ठीक, एक वृत्त, और वृत्त पर बाह्य बिंदु, वृत्त पर बाह्य बिंदु में तो वृत्त पर बाहर कोई एक बिंदु कहीं भी हो सकता है। मान लो ये एक बिंदु हमने ले लिया कि वृत्त पर एक बिंदु, ये बाहर एक कोई बिंदु क्यू है। तो वृत्त के बाह्य बिंदु से जब हम इस वृत्त पर स्पर्श रेखाएं खींचेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट बात, तो आप दो ही स्पर्श रेखाएं खींच सकते हो, एक तो ये एक ये कहीं पर आप बिंदु ले लो, मान लो ये वृत्त है, आप कोई भी बिंदु ले लो, यहाँ पर लेना चाहो यहाँ पे ले लो, तो इस बिंदु से भी स्पर्श रेखा खींचोगे तो भी आप दो ही स्पर्श रेखाएँ खींच सकते हो। इससे यह बात स्पष्ट होती है कि वृत्त के किसी बाहरी बिंदु से, मतलब वृत्त पर किसी बाहर वाले बिंदु से, कोई भी कहीं भी आप बिंदु ले लो जहाँ आपको सही लगे, बस वृत्त से बाहर ले लेना, कहीं भी आपको सही लगे, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ तक, चारों ओर कहीं भी एक बिंदु ले लेना और उससे स्पर्श रेखा खींचकर देखना, खुद से एक्सपेरिमेंट करना, खुद से खींच कर देखना, दो से अधिक स्पर्श रेखाएँ नहीं खींची जा सकती है। जब भी आप स्पर्श रेखा खींचोगे वो क्या होती है, सिर्फ एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, सिर्फ एक बिंदु पर मिलती है, तो दो ही स्पर्श रेखा किसी बाहरी बिंदु से आप खींच सकते हो, आप ट्राई करके भी देख सकते हो। ठीक, तो ये दो बातें हमें करनी है 10.1 और 10.2 को। तो बिना किसी देरी के हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। पहले छोटा शॉर्ट में इंट्रोडक्शन कर लेते हैं वृत्त के बारे में कि हमारे पास वृत्त होता क्या है, फिर हम आगे चलते हैं। ठीक, पहले वृत्त के बारे में छोटी सी चीज जान लेते हैं कि वृत्त हमारे पास क्या है। नाइन्थ में वैसे पढ़े हो सब लोग जानते भी हो, बस इतना जान लेते हैं कि वृत्त है क्या, छोटी छोटी सी बातें, क्या क्या टर्मोलॉजी यूज होनी है, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ जाएँगे। मान लेते हैं क्या होता है वृत्त। वृत्त की अगर बात करें, जो बेसिक डिफिनीशन है वृत्त की, वो हमारे पास क्या है कि मान लो कोई एक हमारे पास ये बिंदु है, ये हमने कोई एक बिंदु लिया जो स्थिर बिंदु है। स्थिर मतलब कि एकदम बिल्कुल फिक्स है, कांस्टेंट पॉइंट है, एकदम फिक्स है, कहीं मूव नहीं कर रहा है, कहीं हिल नहीं रहा है, डुल नहीं रहा है, एकदम फिक्स है यहीं पे। और इससे कुछ दूरी पर एक बिंदु ये है जो क्या है, इस बिंदु के सापेक्ष, ये स्थिर बिंदु के सापेक्ष इसके चारों ओर क्या कर रहा है, घूम रहा है। तो यह बिंदु जो हमारे पास घूमने वाला जो बिंदु है, जब इस स्थिर बिंदु के सापेक्ष चारों ओर ऐसे घूमता है, कुछ इस प्रकार से मान लिया कि ये घूम रहा है, तो ये क्या करता है, एक वृत्त का निर्माण करता है। बस यही एक वृत्त होता है। तो एक स्थिर बिंदु है, इस स्थिर बिंदु से कुछ दूरी पर एक बिंदु और है, वो बिंदु जब इस वृत्त, इस दूरी के सापेक्ष, समान दूरी रहती है चारों तरफ, इस समान, इस स्थिर बिंदु के सापेक्ष इसके चारों ओर समान दूरी पर जब घूमता है तो वो क्या करता है, एक वृत्त का निर्माण करता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको जनरल भाषा में बताएँ तो अगर आप जो लोग गाँव से बिलोंग करते होंगे, गाँव में देखे होंगे कि एक जैसे कि क्या होता है कि जहाँ पर गाय और भैंस जानवर बंधे होते हैं, जो जानवर बंधे होते हैं उसका खूंटा होता है, ठीक, खूंटा मतलब कि जो जिसपे वो बंधा होता है, जो रस्सी से जिसपे बांधा जाता है, तो उसको जो भी बोलते हो आपके यहाँ, तो खूंटे के क्या होता है, वो जानवर कभी देखा होगा कि वो चारों ओर ऐसे ऐसे घूमने लगता है। तो खूंटा क्या है, एक स्थिर बिंदु है। और यहाँ से एक कोई जानवर है, मान लो वो क्या कर रहा है, गाय है या भैंस है, गाय है वो क्या कर रही है, इस बिंदु के सापेक्ष चारों ओर ऐसे ही गति कर रही है, चारों ओर ऐसे ऐसे घूम रही है, तो क्या कर देती है, एक वृत्ताकार गति करती है। तो वृत्ताकार क्या कर लेता है, एक वृत्ताकार पथ बन जाता है, इसे ही हम वृत्त कहते हैं। बस देसी भाषा में अगर समझाए तो, तो इसे हम क्या कहते हैं, एक वृत्त कहते हैं। मैं एक अच्छा सा डायग्राम इसके लिए एक बना देता हूं। मान लो वृत्त की अगर हम बात कर रहे हैं, ए, यहाँ से बना देता हूं, ये लिया मैंने शेप और ये हमारे पास हो गया वृत्त, ठीक, कुछ इस प्रकार से हमने क्या किया, एक वृत्त बना लिया, ठीक, क्लियर यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं। तो ये हमारे पास एक वृत्त है। इस वृत्त का जो हमने स्थिर बिंदु लिया था, अरे भाई इसका जो हमने एक स्थिर बिंदु लिया था उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम केंद्र बोलते हैं।
ठीक, जो वृत्त जो हमने स्थिर पॉइंट लिया था उसे वृत्त का केंद्र बोलते हैं। और इस बाहरी सीमा को, जो इस वृत्त की जो ये बिंदु घूम रहा था ना चारों ओर, इस बाहरी सीमा को हम क्या बोलते हैं? वृत्त की बाहरी सीमा को हम परिधि बोलते हैं। क्या बोलते हैं? परिधि, सरकमफ्रेंस बोलते हैं। ठीक, तो वृत्त की जो बाहरी सीमा होती है इसे हम परिधि बोलते हैं। ये स्थिर बिंदु जो बीच में था उसे केंद्र बोलते हैं। और केंद्र से परिधि तक की दूरी को हम क्या बोलते हैं? त्रिज्या बोलते हैं। ठीक, वृत्त के केंद्र से जो परिधि तक की दूरी होती है वो त्रिज्या होती है। वो आप कहीं पे भी मिला सकते हो, हर जगह दूरी समान होगी क्योंकि वो समान दूरी पर ही घूमकर एक वृत्ताकार पथ बना था। ठीक, केंद्र हो गई, त्रिज्या हो गई, परिधि हो गई। और तीसरी बात करें, अगर हम क्या करें कि परिधि पर स्थित किन्हीं भी दो बिंदुओं को अगर हम मिला दें, परिधि पर स्थित हम किन्हीं दो, दो बिंदुओं को आप मिला देते हो, मान लो एक बिंदु ये ए है, एक बिंदु ये बी है, इस परिधि पर कहीं पर भी दो बिंदु ले लो, ए है बी है, यहाँ पे ले लो, यहाँ पे ले लो, यहाँ पे ले लो, यहीं पे कहीं पे भी दो बिंदु ले लो, परिधि पर स्थित जब हम दो बिंदुओं को मिला देते हैं तो उसे हम बोलते हैं जीवा, कॉर्ड। ठीक, तो वृत्त की परिधि के जब दो बिंदुओं को मिला दिया जाता है आपस में तो वो एक जीवा का निर्माण करती है, वो हमें जीवा बताती है। ठीक, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है? व्यास। व्यास कैसे सबसे बड़ी जीवा है? क्योंकि जब कोई जीवा केंद्र से होकर जाती है, मान लो एक जीवा और हम बनाते हैं, जब कोई जीवा केंद्र से होकर जाती है, ये जैसे मैंने बना दी, जब कोई जीवा केंद्र से होकर जाती है उसी जीवा को हम व्यास बोलते हैं। ठीक, और वृत्त की सबसे बड़ी जीवा जो होती है वही उसको हम व्यास बोलते हैं। क्वेश्चन बनता था नाइन्थ में, आप लोग पढ़ते भी थे कि सब वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है, तो आप बोलते थे वृत्त की सबसे बड़ी जीवा जो है वो व्यास होती है, क्योंकि सबसे बड़ी दूरी हमें केंद्र पर ही मिलती है। तो वृत्त की सबसे बड़ी दूरी कहां पे मिलती है? केंद्र पर, इसलिए वृत्त की जो सबसे बड़ी जीवा होती है वो हमारे पास व्यास होती है। व्यास जो होता है वो हमेशा केंद्र से होके जाता है। ठीक, और हमें पता भी है कि व्यास जो होता है वो त्रिज्या के दो गुना के बराबर होता है, क्योंकि आधी दूरी ये हो गई, आधी दूरी ये हो गई। ठीक, ये बात हो गई हमारे पास बेसिक सी वृत्त के बारे में। बस इतना ही वृत्त के बारे में सीखेंगे और कुछ नहीं। बाकी चलते हैं स्पर्श रेखा की तरफ कि वृत्त की स्पर्श रेखा का मतलब क्या है। अब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं सीधा स्पर्श रेखा के बारे में, ताकि हम छोटा सा इंट्रोडक्शन हो गया कि क्या वृत्त था, थोड़ा सा यूटिलाइज, थोड़ा सा दिमाग में इमेज बन जाए कि हाँ ये ये चीजें थी, तो इस वजह से मैंने ये चीजें एक्सप्लेन कर दी। ठीक, अब चलते हैं अपने जो अपना एक्चुअल चैप्टर है उसकी तरफ। तो सबसे पहले हमें पढ़ना है वृत्त की स्पर्श रेखा के बारे में। यहाँ पे तीन डायग्राम बने हुए हैं, ncert की ही बुक के बने हुए तीनों डायग्राम है, एक ये, एक ये, एक ये। ठीक, अगर हम पहले दूसरे डायग्राम को देखो, ये एक वृत्त है। ठीक, वृत्त को हमारे पास कोई एक रेखा है जो दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कर रही है, ए और बी दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कर रही है। तो जब किसी वृत्त को कोई रेखा दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है तो उसे हम क्या बोलते हैं? छेदक रेखा बोलते हैं।
कौन सी रेखा बोलते हैं? छेदक रेखा। दूसरी वाले डायग्राम की बात कर रहे हैं कि जब कोई वृत्त है और वृत्त को कोई रेखा किन्हीं दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करे, जैसे ए और बी दो बिंदुओं पर ये पी क्यू रेखा प्रतिच्छेद कर रही है वृत्त को, तो इसे पी क्यू रेखा को क्या बोलेंगे? छेदक रेखा बोलेंगे। और इसी जगह वही दो बिंदुओं की जगह केवल एक बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करे, एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करे या एक बिंदु पर स्पर्श करे, दोनों बातों का मतलब एक ही है कि यहां से पीक्यू जो है वो ए पर ए को क्या कर रही है, इस ए बिंदु पर, इस ए बिंदु पर इस वृत्त को प्रतिच्छेद कर रही है, या फिर यह बोल दो कि पीक्यू जो है ये वृत्त को क्या कर रही है, ए बिंदु पर स्पर्श कर रही है। तो जब एक बिंदु पर छेद प्रतिच्छेद करती है या एक बिंदु पर स्पर्श करती है, उसे ही हम बोलते हैं स्पर्श रेखा। इसी की हमें बात करनी है, इसी की हमें चर्चा करनी है इस एक्सरसाइज में, ठीक। इसी के बारे में हमें पढ़ना है, ना छेदक रेखा के बारे में पढ़ना है, इसका तो कोई मतलब ही नहीं, क्योंकि ये ना स्पर्श कर रही है ना छेद रही है, अलग है, कोई एक रेखा है, एक हमारे पास कोई वृत्त है, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं। ये हमें स्पष्ट दिख रहा है कि यहाँ से कोई इसका कोई इससे ताल्लुक नहीं, कहीं दूर एक रेखा है, उसका बारे में हमें कुछ पढ़ना नहीं है। छेदक रेखा के बारे में भी हमें नहीं पढ़ना है, हमें पढ़ना है स्पर्श रेखा के बारे में कि जब कोई वृत्त हो और वृत्त पर कोई एक रेखा किसी एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करे तो उसे वृत्त की स्पर्श रेखा बोला जाता है। क्या बोलते हैं इसे? वृत्त की स्पर्श रेखा बोलते हैं। या प्रतिच्छेद करे या स्पर्श करे, दोनों बातों का मतलब एक ही है, ठीक। तो ए पर क्या कर रही है? स्पर्श कर रही है, या ए पर क्या कर रही है? प्रतिच्छेद कर रही है। जब वो एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है तो वो स्पर्श रेखा ही होती है और कुछ नहीं होता है, ठीक। तो इसके बारे में अब हमें अध्ययन करना है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं 10.1 प्रमेय। उसी प्रमेय पर आधारित पूरी एक्सरसाइज में क्वेश्चंस है, उन्हीं की हमें चर्चा करनी है। उसका प्रूफ भी इंपॉर्टेंट है तो मैं उसका प्रूफ भी करा देता हूं, ठीक है, क्योंकि प्रूफ बहुत इंपॉर्टेंट है और प्रूफ में सिर्फ थ्योरी पर पूरा प्रूफ है, लैंग्वेज जो लिखी जाती है उसी पर पूरा प्रूफ है, बाकी प्रूफ बहुत आसान है। देखो करते हैं कैसे। जैसे 10.1 प्रमेय क्या कह रही है, देखो ध्यान से, अगर 10.1 प्रमेय सर ये कह रही है कि वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है। अभी डायग्राम पे नहीं जाना, मैं पहले डायग्राम इसका बनाता हूं कि क्या कहना चाह रहा है ये, वो डायग्राम नहीं देखो, पहले मैं डायग्राम बना रहा हूं। कह रहा है वृत्त के किसी बिंदु पर, तो मान लो ये हमारे पास एक वृत्त है, ठीक है, हमने मान लिया कि हमारे पास क्या है, वृत्त है। वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा, तो वृत्त के हमने मान लिया कि इस बिंदु पर हमने क्या की, एक स्पर्श रेखा खींच दी। मान लो ये हमने स्पर्श रेखा खींच दी, ठीक। ये एक वृत्त था, इस वृत्त का हमने ये केंद्र मान लिया कि ये केंद्र ओ है, ये एक हमने स्पर्श रेखा खींच दी, ठीक। कह रहा वृत्त के स्पर्श, कह रहा वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा, किसी बिंदु, इस बिंदु P पर मान लो हमने स्पर्श रेखा खींच दी, कोई दिक्कत नहीं।
स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या, स्पर्श बिंदु कौन है? यही बिंदु पी, समझ रहे हो ना। स्पर्श बिंदु कौन होता है? स्पर्श रेखा जहां पर भी वृत्त को स्पर्श करती है उसी बिंदु को हम स्पर्श बिंदु कहते हैं। वृत्त को जब रेखा किसी बिंदु पर स्पर्श करती है तो उसी बिंदु को हम स्पर्श बिंदु कहते हैं। तो कह रहा है कि स्पर्श बिंदु से जो त्रिज्या होती है, यही तो कह रहा है, कह रहा है स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या, तो इस स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या ये हो गई, केंद्र को जब मिला देंगे तो ये त्रिज्या मिल जाएगी, त्रिज्या पर लंब होती है, तो ये कह रहा है कि ये क्या होती है? लंब होती है। ये हमें सिद्ध करना है, यही हमें सिद्ध करना है कि जो ये ओपी है वो लंब है इस रेखा, मान लो ये रेखा एक्स वाई अगर मान लें तो इस एक्स वाई रेखा पर ये ओपी जो है ये लंब है, ये हमें यहां पर क्वेश्चन में सिद्ध करना है। उसी का वो डायग्राम बना हुआ है जो साइड में हमने बनाया है कि एक वृत्त है, वृत्त पर हमारे पास ये हमारे पास क्या है, एक वृत्त पर हमारे पास ये स्पर्श रेखा है जो पी बिंदु पर स्पर्श हो रही है, और पी से जब ओ को हमने ये त्रिज्या स्पर्श बिंदु से जाने वाली जब हमने त्रिज्या मिलाई, इस त्रिज्या की आर की बात करें तो ये त्रिज्या आर जो है, ये त्रिज्या जो है ये इस स्पर्श रेखा पर लंब होती है, ये हमें क्वेश्चन में सिद्ध करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं सिद्ध करना। मैं इसको हटा रहा हूं, डायग्राम वही वाला रखते हैं, मैंने बता दिया कि डायग्राम बना ये कैसे है। ठीक, पहले कैसे स्टार्ट करते हैं, जैसे अभी तक प्रमेय स्टार्ट कर रहे थे वैसे दिया है, पहले हम लिखते हैं दिया है। अच्छा, क्या क्या दिया था हमें? दिया था एक तो वृत्त हमें पता है, एक स्पर्श रेखा पता है, और स्पर्श बिंदु तो वजह से ये हमें त्रिज्या पता है। बस अभी ये ना देखना क्यू वाला पॉइंट, ये नहीं पता है, ये रचना में आएगा। अभी जो पता है, जितना डायग्राम मैंने पहले बनाया था वो हम लिख लेते हैं। क्या पता है हमें? रेखा एक्स वाई, यही एक्स वाई नाम दिया है, रेखा एक्स वाई केंद्र ओ वाले केंद्र, क्योंकि इसमें लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट है, लैंग्वेज बहुत ध्यान से पढ़ना और वैसे ही लिख के आना है आपको। आप अपनी भाषा में लिखो, लेकिन लिखो वही जो समझ पाओ। समझने की क्षमता आपने, जब हम समझ जाएंगे ना कि क्वेश्चन को कैसे प्रूफ किया गया तो लैंग्वेज अपने आप निकल आएगी। वही मैं अपने मन से लिखा, मुझे नहीं पता बुक में क्या लिखी है, वो हर बार बदल जाती है, लेकिन समझ में आना चाहिए कि लिखा क्या है आपने। रेखा एक्स वाई केंद्र ओ वाले वृत्त को बिंदु पी पर स्पर्श करती है। ये हमें क्वेश्चन में दिया है, वही हम उसी के अकॉर्डिंग हमने लिख दिया कि हमारे पास एक रेखा एक्स वाई है, हमारे पास ओ केंद्र वाला एक वृत्त हमें पता है, और एक स्पर्श बिंदु पी भी पता है कि बिंदु पी पर ये क्या करती है, स्पर्श करती है। हमें देखो यहाँ पे नाम नहीं दिए गए थे ना कि क्या रेखा है क्या केंद्र, तो वो हमने इस माध्यम से बता दिया कि रेखा एक हमारे पास एक्स वाई है, जो हमने वृत्त लिया है उसका केंद्र ओ है, और जो वृत्त पर स्पर्श रेखा खींची है वो जिस बिंदु पर स्पर्श करती है वो बिंदु हमारे पास P है, तो P पर स्पर्श करती है। इससे हमें क्या पता चल गया, अतः यहां से हम लिख सकते हैं अतः हमारे पास OP जो है वो क्या है, त्रिज्या है, क्योंकि जब हम O से P को मिला देंगे तो ये वृत्त की क्या बन जाएगी, त्रिज्या बन जाएगी, क्योंकि केंद्र से हमने परिधि का एक बिंदु मिला दिया, P बिंदु क्या है, परिधि पे स्थित होगा, तो OP हमारे पास क्या हो जाएगी, त्रिज्या हो जाएगी। तो OP हमारे पास क्या हो गई, एक त्रिज्या है। ठीक, ये तो हमें सिद्ध दिया है क्वेश्चन में, इतना हमने देख लिया, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो दिया था उससे हमने पता किया। अब लिखते हैं सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है भाई, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है कि हमारे पास ओपी जो है वो लंब है। यही तो कह रहा है कि ये त्रिज्या ओपी जो है ये लंब है एक्स वाई, एक्स वाई मतलब कि उस रेखा, स्पर्श रेखा पर। तो ये हमें सिद्ध करना है कि ओपी जो है वो लंब है एक्स वाई पर, सिद्ध करेंगे। अब एक स्टेप और इसमें रचना की करनी है। रचना हमने क्या करी, जो बिंदु क्यू दिख रहा है तुम्हें फिगर में, कि हमने क्या किया रचना में, हमने ये किया कि इस बिंदु P के अतिरिक्त एक्स वाई रेखा पर इस बिंदु P के अतिरिक्त, इसके अलावा एक बिंदु हमने क्यू लिया, वो कहीं भी ले सकते हो, ऐसा नहीं इस फिगर में जैसे यहां पे लिया गया है। मान लो अगर हमारे पास ये स्पर्श रेखा थी, ये स्पर्श रेखा थी, मान लो यहां पे लिया गया इस क्वेश्चन में, आप यहां पर भी ले सकते हो क्यू, यहां पर भी ले सकते हो, इस P के अलावा आप कहीं भी ये बिंदु क्यू ले सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं। मैंने मान लो यहां पर लिया है जैसा क्वेश्चन में दिया गया है फिगर में, मैंने क्या किया कि इस ओपी में अरे एक्स वाई रेखा पर इस बिंदु P के अतिरिक्त एक बिंदु Q लिया और Q को O से मिला दिया, बस इतना काम किया है रचना में। क्या किया, लिखते हैं, क्या लिखते हैं, रेखा एक्स वाई पर बिंदु P के अतिरिक्त, बिंदु P के अतिरिक्त, बिंदु P के अतिरिक्त एक बिंदु Q लिया या बिंदु Q लिया, बिंदु Q लिया तथा Q को O से मिलाया। इतना काम हमने किया। जो किया वो लिखो बस, और कुछ नहीं करना अपनी भाषा में, ठीक। ये हो गई बात इतनी कि क्या दिया था हमें, क्या सिद्ध करना था और क्या हमने रचना की। रचना हमने क्योंकि रचना की जरूरत क्यों पड़ती है, इस चीज को सिद्ध कर, उत्पत्ति मतलब प्रूफ करने के लिए हमें कुछ स्टेप फॉलो करने पड़े कि ये बात जो कथन ऊपर लिखा है उसको हम कैसे प्रूफ कर सकते हैं। तो अपनी तरफ से हम कोई स्टेप फॉलो कर सकते हैं, उसकी कोई दिक्कत नहीं, बस वो प्रॉपर उस वे में होनी चाहिए जिससे वो सेटिस्फाइड करे उसे। क्या कहना चाह रहा है कि रेखा एक्स वाई पर बिंदु पी के अतिरिक्त एक बिंदु क्यू लिया और क्यू को ओ से मिलाया, ये क्यू को हमने ओ से मिला दिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट, अब बात सुनो, अब हम शुरू करने जा रहे हैं उपपत्ति। उपपत्ति में सबसे पहले बात सुनो जो मैं बोलना चाह रहा हूं।
अब बिना किसी चैट के बात सुनना, क्या कहना चाह रहा हूं, बात ये मैं कहना चाह रहा हूं। अच्छा, अगर हम बिंदु P के अतिरिक्त कोई भी बिंदु लेते हैं, मान लो ये OQ को ले लो, तो हम क्या ये नहीं कह सकते, ध्यान से सुनना पहले क्या कह रहा है कि OQ, OQ है कहां, ये है, ये OQ है, मैं दूसरा पेन ले लेता हूं, ये हमारे पास OQ है, ये ठीक, ये O से Q तक की दूरी। OQ जो है OP से बड़ा है, क्यों बड़ा है? देखो Q बिंदु जो है वो इस वृत्त के कहां स्थित है, बाहर स्थित है। अगर ये वृत्त के बाहर स्थित है, ये Q बिंदु कहां स्थित है, इस वृत्त के बाहर स्थित है। अगर हम यहां पर कोई बिंदु मान लो A मान ले, O से A, तो O से A ये क्या है, त्रिज्या हो जाएगी, क्योंकि वृत्त के केंद्र से परिधि तक की जो दूरी होती है वो त्रिज्या होती है। तो ये R जो होगा वो ये भी R है, OP के बराबर होगा, मतलब OA जो है वो OP के बराबर होगा, क्योंकि ये कहां पर स्थित है, परिधि पर। ये भी बिंदु कहां स्थित है, परिधि पर। कहीं पर और होगा, मान लो यहां पर भी होता तो भी हमारे पास क्या होता, वो परिधि पे होता। तो OA जो है वो OP के बराबर है। लेकिन जो OQ है, OQ की बात करो, इसको छोड़ो, जो हमारे पास OQ बिंदु है वो हमारे पास क्या है, इस वृत्त से बाहर स्थित। Q बिंदु जो है इस वृत्त से बाहर स्थित है, मतलब यह है कि OQ जो होगा वो OP से बड़ा होगा, होगा ना बड़ा, क्योंकि ये वृत्त के बाहर स्थित है। यहां तक की दूरी देखो, O से A तक की दूरी जो होगी वो इसके बराबर होगी। इसके बाद ये एक्स्ट्रा दूरी है ना, ये दूरी तो ज्यादा होगी ना, हमेशा ये दूरी ज्यादा होगी। अगर वो कोई बिंदु हम इस वृत्त की परिधि से बाहर लेते, इस वृत्त से बाहर लेते हैं, चाहे वो बिंदु यहां पर हो, चाहे यहां पर हो, चाहे यहां पर हो, यहां पर हो, यहां पर हो, इधर हो, इधर हो, इधर हो, इधर हो, इधर हो, वो हमेशा त्रिज्या से बड़ा होगा। अगर हम उसको यहां से मिला दें, ये मिला दें, चाहे कहीं पे ले लो, इस रेखा पर तुम कहीं पर एक बिंदु ले लो, इस रेखा पर तुम कहीं भी ले लो, जहां तुम्हें सही लगे वहां ले लो, लेकिन वो ओपी से हमेशा बड़ा होगा, क्योंकि ओपी जो पी बिंदु है वो सिर्फ हमारे पास इसकी परिधि पर स्थित है, बाकी जो भी बिंदु होंगे इस वृत्त से बाहर स्थित स्थित होंगे। अगर इस स्पर्श रेखा पर आप कहीं भी बिंदु लेते हो, स्पर्श रेखा पर ही लेना है, क्योंकि जहां पर भी स्पर्श रेखा खींची तो स्पर्श रेखा पर कहीं भी तुम यहां पे बिंदु लेते हो वो हमेशा क्या होगा, इसकी त्रिज्या से बड़ा होगा, चाहे यहां पे हो, चाहे यहां पे हो, चाहे यहां पे हो, कहीं पे भी ले लो, चाहे इधर आ जाओ तो इधर भी होगा तो भी वो क्या होगा, ओपी से बड़ा होगा। बस यही बात बताना चाह रहे हैं और कुछ नहीं, इसी से प्रूव हो जाएगा मामला। देखो क्या बताना चाह रहे हैं कि OQ जो है वो बड़ा है ओपी से। क्यों बड़ा है, अब वो बात मैं लिख रहा हूं। हम ये लिखेंगे कि Q बिंदु जो है वो इस वृत्त के बाहर स्थित है, क्योंकि हमने Q क्या लिया था, स्पर्श रेखा पर एक बिंदु P लिया था और उसके अतिरिक्त एक बिंदु हमने Q लिया था, और P जो था वही केवल क्या था, स्पर्श बिंदु था। अगर कोई दूसरा बिंदु होगा तो वो कहां पर स्थित होगा, वृत्त के बाहर स्थित होगा। तो हम यही बात लिखते हैं, लिखते हैं यहां पर क्या लिख रहे हैं, ध्यान समझना। रेखा एक्स वाई पर केवल एक स्पर्श बिंदु है, स्पर्श बिंदु तो केवल एक ही है P, तो लिखते हैं रेखा एक्स वाई पर केवल एक स्पर्श बिंदु P है उसके अतिरिक्त उसके अतिरिक्त अन्य बिंदु Q वृत्त पर, वृत्त के बाहर स्थित होगा, क्योंकि हमारा P बिंदु जो होगा वो वृत्त की परिधि पर स्थित होगा। स्पर्श बिंदु P है, अब वो और चीज, एक चीज लिख देते हैं, थोड़ा और क्लियरिटी मिल जाएगी, जितना अच्छा लिख सकते हैं उतना ही मजा आएगा ताकि एग्जामिनर खुश हो जाए। देखो यहाँ पे एक चीज और लिख सकते हैं कि रेखा एक्स वाई पर केवल एक स्पर्श बिंदु P है, एक ही स्पर्श बिंदु P है जो वृत्त की पर, जो वृत्त पर स्थित है, जो वृत्त पर स्थित होगा, सीधा जो स्पर्श बिंदु होगा वो कहां पर स्थित होगा, वृत्त पर, तो जो वृत्त पर स्थित है तथा अतिरिक्त बिंदु Q, जो अतिरिक्त बिंदु हमने Q लिया था, अतिरिक्त बिंदु Q वृत्त के बाहर स्थित है। कहां स्थित है? बाहर स्थित है। इसमें सिर्फ लिखना ही है, ठीक, बाहर स्थित है। अगर वृत्त के वो बाहर स्थित है तो सीधे तुम लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो कि जो OQ होगा वो हमारे पास बड़ा होगा OP से। बस यही बात हम लिखना चाह रहे थे, इसी वजह से हमने पूरी एक रामायण लिखी कि हमने Q बिंदु को बाहर स्थित क्यों दिखाया, क्योंकि हम ये दिखाना चाह रहे थे अगर इसके वृत्त के बाहर कोई बिंदु स्थित होगा तो हमेशा वो त्रिज्या से अधिक दूरी होगी, क्योंकि जो वृत्त की परिधि होगी वो वहां तक की दूरी त्रिज्या होगी। अगर वृत्त के बाहर निकल गया तो वो दूरी बढ़ जाएगी। तो बिंदु Q यहां पर है तो ये दूरी हमेशा ज्यादा है ओपी से, हमें स्पष्ट भी दिख रहा है क्योंकि हम देख भी सकते हैं कि यहां से हमें ओपी है और ये OQ है, तो OQ दूरी जो हमारे पास है वो ज्यादा। तो ये लैंग्वेज हमने क्या लिखी एक बार फिर से रिपीट करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। कह रहा रेखा XY पर केवल एक स्पर्श बिंदु P है, रेखा XY पर हमने केवल एक स्पर्श बिंदु P था जो वृत्त की परिधि, जो वृत्त पर स्थित था या परिधि पर स्थित, वृत्त पर स्थित मतलब परिधि पर स्थित, वृत्त पर स्थित था, ये दिख गया, ठीक। तथा अतिरिक्त बिंदु जो हमने Q लिया था वो वृत्त के बाहर स्थित है, वो हमें दिख रहा है कि Q जो हमने लिया था वो इस स्पर्श रेखा पर होगा, जहां पर भी हो, कोई जरूरी नहीं तुम यहां पे लो, तुम यहां पे ले लो तो भी तो बाहर है, यहां ले लो, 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 तो भी तो बाहर स्थित है, लैंग्वेज सेम चलेगी। Q बिंदु जो है वो वृत्त के बाहर स्थित है, अगर बाहर स्थित है तो हमें पता है कि OQ जो होगा वो बड़ा होगा OP से, बस यहीं से प्रूव हो जाएगा। अब देखो क्या बताना है आप चाह रहे हैं। अब आप तुम समझो, अगर स्पर्श रेखा पर कोई भी बिंदु तुम ले रहे हो, चाहे वो यहां पर हो, चाहे यहां पर हो, चाहे यहां पर हो, चाहे यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, इसमें सबसे न्यूनतम दूरी यही ओपी होगी। मतलब त्रिज्या वाली दूरी जो होगी वही सबसे न्यूनतम होगी, और त्रिज्या केवल एक ही जगह पर बनेगी जहां पर वो स्पर्श करेगी। स्पर्श कहां कर रही है? बिंदु पी पर। तो केवल त्रिज्या वाली जो दूरी होगी यही सबसे न्यूनतम दूरी होगी। कौन सी होगी? न्यूनतम, सबसे कम दूरी होगी। बाकी कहीं पर भी अगर बिंदु ले लो, ये क्यू बिंदु यहां पर ले लो, यहां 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 ले लो, कहीं भी ले लो, पी के अतिरिक्त इस स्पर्श रेखा पर कहीं भी ले लोगे, वो हमेशा इस न्यूनतम दूरी से तो ज्यादा ही होगी, क्योंकि इस दूरी से तो हमेशा ज्यादा ही होगी, क्योंकि ये दूरी सबसे न्यूनतम होगी, क्योंकि यही हमारे पास त्रिज्या है और त्रिज्या सारे यहां पर क्या होगी? न्यूनतम होगी, क्योंकि यहां से यहां तक की जो ओपी तक की दूरी है वो केवल परिधि तक की दूरी है। और जैसे ही तुम कोई और बिंदु लोगे वृत्त के बाहर पहुंच जाओगे, जैसे ही तुम वृत्त के बाहर पहुंचोगे दूरी बढ़ जाएगी। और न्यूनतम दूरी को ही हम क्या बोलते हैं? लंबवत दूरी बोलते हैं। जो ये न्यूनतम दूरी होती है इसी को आप बोलते हो लंबवत दूरी। कुछ नहीं, सिर्फ न्यूनतम दूरी को ही लंबवत दूरी बोला जाता है। तो इसलिए हम कह देंगे कि ओपी जो है वो एक्स वाई पर क्या है? लंबवत है, क्योंकि ये न्यूनतम दूरी है और न्यूनतम दूरी को ही लंबवत दूरी बोलते हैं। और हमारा लंब सिद्ध हो जाएगा कि ये त्रिज्या जो है वो इस एक्स वाई पर लंब है। बस यही और लिखना है और कुछ नहीं लिखना है। अब यही बात यहां पर लिख देते हैं कि हमारे पास क्या दिखना है कि ओपी जो है हमारे पास वो न्यूनतम दूरी है। यहां से नीचे हम यही स्टार्ट उत्पत्ति में आगे चलते हैं, लिखते हैं। अब क्या लिखना है तुम्हें, अब आगे सेकंड स्टेप इसी के नीचे लिखोगे भाई, मैं यहां पे लिख रहा हूं, रेखा रेखा एक्स वाई पर, रेखा एक्स वाई पर बिंदु ओ से पी तक की दूरी, बिंदु ओ से पी तक की दूरी, पी तक दूरी न्यूनतम दूरी है। यही लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, डायरेक्ट लिख देते हैं, न्यूनतम दूरी है, सबसे न्यूनतम दूरी है, यही लिखो, सबसे न्यूनतम दूरी है, ऐसा कुछ लिख देते हैं। रेखा एक्स वाई पर बिंदु ओ से पी तक दूरी जो है, ओ से पी, ओ से पी तक की जो दूरी है वो न्यूनतम दूरी है। सीधे यही लिखो, केवल कुछ नहीं करो, न्यूनतम दूरी है। अतः तथा, यही लिखते हैं, तथा तथा न्यूनतम दूरी ही लंबवत दूरी होती है। ये हम जानते हैं कि न्यूनतम दूरी ही लंबवत दूरी होती है।
अब हम नीचे लिख देंगे अतः ओपी जो है, ओपी लंबवत है किसके, ओ एक्स वाई के, रेखा एक्स वाई पर। बस यहीं तक करो, कोई दिक्कत नहीं, इतना लिखो पर्याप्त है, इनफ है। देख लो एक बार, इंपॉर्टेंट था क्योंकि इसमें लिखना सिर्फ इंपॉर्टेंट है, बाकी और कुछ नहीं है। क्या दिया गया है, क्या सिद्ध करना है, क्या आपने रचना की, और उत्पत्ति में जो ये स्टेप जो लिखी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको ये ओ क्यू ओ पी दिखाने से ये क्या हुआ कि आप ये क्यू केवल एक बिंदु को नहीं सेट दिखा रहा है, क्यू यहाँ पर कोई भी बिंदु ले लो, इस रेखा पर अनंत बिंदु होंगे, उन अनंत बिंदुओं में कोई भी बिंदु ले लो, वो प्रत्येक बिंदु को संतुष्ट कर रहा है कि ओ क्यू हो, ओ क्यू चाहे इस रेखा पर कहीं पर हो, वो हमेशा ओ पी से बड़ा होगा। अगर ओ पी से बड़ा होगा तो ओ पी सबसे न्यूनतम दूरी होगी, सबसे छोटी दूरी होगी। अगर ओ पी सबसे छोटी दूरी होगी और सबसे न्यूनतम दूरी को ही हम लंबवत दूरी होती है, अगर वो लंबवत दूरी होती है तो ओ पी हमारे पास एक्स वाई पे क्या हो जाएगी, लंब हो जाएगी। तो बस ये हमने यहाँ पर सिद्ध कर दिया कि ये हमारे पास क्या है, यहाँ पर ये लंब है। ठीक, इससे हमारे पास कंक्लूजन क्या मिला, हमें कंक्लूजन ये मिल गया कि कोई वृत्त है, अगर वृत्त पर कोई भी हमने स्पर्श रेखा खींच दी और ये मान लो केंद्र है, तो केंद्र से अगर हम इस स्पर्श रेखा पर यहाँ से अगर मिला दें इस स्पर्श बिंदु को, तो हमेशा ये क्या होगी, लंबवत होगी, कहीं पर हो स्पर्श रेखा। मान लो ये खींच दी तो इस केंद्र से हमने अगर स्पर्श बिंदु को मिला दिया तो ये जो त्रिज्या होगी वो इस स्पर्श रेखा पर क्या हो जाएगी, हमेशा लंब होगी। ये बात इसी यही इंपॉर्टेंट रिजल्ट निकला। कहीं पे हो, मान लो ऐसी हो गई एक स्पर्श रेखा, अरे भाई मिल तो जाओ, स्पर्श तो हो जाओ, ये हो गई। अगर इसको हम केंद्र से मिला दें तो क्या हो जाएगी, ये रेखा पर ये जो त्रिज्या है ये हमारे पास हमेशा क्या होगी, लंब होगी। बस यही इंपॉर्टेंट रिजल्ट मिला, इसी से क्वेश्चन बनते हैं। अभी करेंगे क्वेश्चन, कैसा क्वेश्चन बनेगा इस पे समझ गए ना सारे लोग कि क्या हो रहा था, इंपॉर्टेंट था। तो सारे लोग लैंग्वेज ये जरूर नोट कर लेना कि कैसे आपको exam में लिखना है, एक भी नंबर नहीं कटेगा, गारंटी है। डिट्टो ऐसे ही लिख के आ जाना, याद नहीं करना, समझ लेना, लिख के ऐसे ही आना, बस प्रॉपर पैटर्न में लिख के आना, समझ लो क्योंकि समझाना इंपॉर्टेंट था, समझ लोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, चले आगे, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अब इस पर आधारित एक क्वेश्चन करते हैं, सिर्फ एक ही क्वेश्चन है, अच्छा बाकी सब ऐसे फर्जी क्वेश्चन है, आराम से सारे क्वेश्चन तुम लगा लोगे इसी पर में से। क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है कि पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त पर, ठीक, पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला हमने एक वृत्त ले लिया भाई, ये हमने मान लो एक वृत्त लिया, इसकी त्रिज्या हमारे पास कितनी है, पांच सेंटीमीटर की त्रिज्या है। ठीक, त्रिज्या हमारे पास इसकी पांच सेंटीमीटर की है, मान लेंगे, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। कह रहा है बिंदु P पर स्पर्श रेखा PQ, अच्छा इस पर कोई हमारे पास स्पर्श रेखा है, मान लो यहाँ पर बिंदु P पर स्पर्श कर रहे हैं, उसी प्रकार का फिगर बना लेते हैं, अभी आपने पढ़ा भी है, यहां मान लिया कि बिंदु P पर यह स्पर्श करती है, तो O से हमने मान लो ये P को मिलाया, जो O ये P है, और ये हमें दी गई है कि ये पांच है, ठीक, क्योंकि पांच सेंटीमीटर की हमें त्रिज्या दी गई है, तो ये हमने पांच मान ली। कह रहा OQ केंद्र O से जाने वाली एक रेखा बिंदु Q पर इस प्रकार मिलती है। Q हमारे पास कोई बिंदु है, कहीं भी हो सकता है, यहां पर जैसे अभी माना था वैसे ही मान लेते हैं ताकि ज्यादा अंतर ना लगे। एक बिंदु Q है, OQ की बात कर रहा है ना, PQ, PQ जो है हमारे पास, PQ है केंद्र O से जाने वाले, ठीक, केंद्र O से जाने वाले बिंदु Q पर इस प्रकार मिलती है, केंद्र O से जाने वाले और Q पर इस प्रकार से मिलती है, मिल गई कि OQ जो है वो 12 सेंटीमीटर, O से Q जो है वो 12 सेंटीमीटर, ये इस प्रकार मिलती है कि ये OQ जो है ये 12 सेंटीमीटर है, मैंने 12 लिख दिया। PQ की लंबाई ज्ञात करना है, ये P से Q ज्ञात करना है। कितना आसान है क्वेश्चन यार, क्या आसान है, वही प्रमेय, प्रमेय 10.1। क्या प्रमेय 10.1 कहती है? ये कहती है कि किसी वृत्त पर कोई स्पर्श रेखा जब खींची गई है तो केंद्र से स्पर्श बिंदु पर, जो हमारे केंद्र से जब स्पर्श बिंदु को मिलाने वाली जो त्रिज्या होती है, उस त्रिज्या का होती, वो त्रिज्या की अगर बात करें तो वो स्पर्श रेखा पर लंब होती है। जो ये हमारे पास स्टेटमेंट लिखा है कि वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है, मतलब ये क्या है, ये यहां पर लंब है। अगर ये लंब है तो ओ पी क्यू क्या हो गया, समकोण त्रिभुज हो गया। पाइथागोरस लगा दो, लंब पता है, कर्ण पता है, आधार नहीं निकाल लोगे, बस यही करना है। पहले एक स्टेटमेंट लिख देना कि जो प्रमेय तुमने यूज किया, प्रमेय 10.1, तो क्या लिखोगे, प्रमेय। देखो नंबर अगर तुम वहां भूल जाना कि सर 10.1 था कि क्या था, तो नंबर तुम ना डालना, प्रमेय से लिख देना तो भी काम चल जाएगा। अगर आपके दिमाग में कभी कंफ्यूजन हो जाए कि यहाँ पर प्रमेय सर 10.1 थी कि क्या थी, लेकिन हमें प्रमेय याद है, तुम लिख देना केवल प्रमेय से, और प्रमेय का स्टेटमेंट लिख देना, अच्छा लगेगा कि क्या इस प्रमेय थी। फिर आप क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करना, नंबर नहीं कटेगा। 10.1 अगर भूल जाना तो चल जाएगा, नंबर नहीं डालना, लेकिन प्रमेय लिखना और प्रमेय के नीचे वो प्रमेय लिख देना जो प्रमेय तुमने यूज की, ठीक है। क्योंकि अलग अलग बुक में देखो नंबर बदल सकता है, क्योंकि किसी बुक में हो सकता है नंबर दूसरे नंबर पे दियो, ncert ने 10.1 पे दी है, तो प्रमेय 10.1 से आप क्या जानते हो, ये स्टेटमेंट जो हमारे पास लिखा है कि वृत्त के किसी बिंदु से, वृत्त के किसी बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा, खींची गई स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु, स्पर्श बिंदु से जाने वाले, जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है, जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है। यही कहता है स्टेटमेंट कि वृत्त पर कोई हमारे पास स्पर्श रेखा अगर खींची गई है, उसमें स्पर्श बिंदु से जाने वाली जो त्रिज्या होगी यह स्पर्श रेखा पर लंब होगी। बस यही बात लिखिए। अब आप लिखोगे आगे त्रिभुज क्या है से, ओ पी क्यू से, ओ पी क्यू से, ठीक। त्रिभुज ओ पी क्यू से में आप क्या लिखते हो, पाइथागोरस प्रमेय से, पूरा लिखो पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय ये कहती है, देखो 90 डिग्री के सामने वाली भुजा क्या होती है, हमेशा याद रखना, मैं एक बार फिर से लिख देता हूं कि 90 डिग्री के सामने वाली भुजा, यहां पे मैं बना दूं क्या, आप यहाँ पे ये बहुत यूज आएगा क्योंकि इधर उधर हो जाएगा डायग्राम, कभी समकोण त्रिभुज कभी उल्टा होगा, कभी ऐसा होगा, कभी ऐसा। याद रखना, मैंने पिछले भी चैप्टर में बता रखा है कि 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण होती है। बस 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण, ये हमारे पास अगर थीटा है तो ये हमारे पास कौन सी हो जाएगी, लंब, और ये फिर आधार हो जाती है, ठीक। याद रखना 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण, थीटा के सामने वाली भुजा लंब, और फिर हमारे पास आधार हो जाता है। ये यूज आएगा यहाँ पर काफी ज्यादा, याद रहेगा क्योंकि आपको पता है, मुझे पता है, बहुत लोगों को पता होगा। अगर किसी को कंफ्यूजन है तो याद रखो कि 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण। अब यहाँ पर क्या है, 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण है। अब यहाँ पे मैं पाइथागोरस लगाता हूं, OQ का स्क्वायर बराबर OQ का स्क्वायर बराबर OP का स्क्वायर, OP का स्क्वायर प्लस PQ का स्क्वायर प्लस PQ का स्क्वायर। OR, OR कहाँ है भाई, OR अपने मन से लिख दिया तुमने, ये तो OQ का स्क्वायर था ना, ठीक। 12 का स्क्वायर बराबर OP का स्क्वायर मतलब कि 5 का स्क्वायर प्लस PQ का स्क्वायर। 12 का स्क्वायर 144, 5 का स्क्वायर 125 हो जाएगा, 25 इधर आ जाएगा, PQ का स्क्वायर। तो PQ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, PQ का स्क्वायर बराबर आ जाएगा 144 माइनस 25 हो जाएगा, तो ये हमारे पास आ जाएगा 144 माइनस 25, 119, 119 आ जाएगा। तो अभी अंडर रूट तो लगाते नहीं, स्क्वायर लगाइए। यहाँ पे OP का स्क्वायर बराबर 119, तो O P Q बराबर क्या आ जाएगा, अंडर रूट के अंदर 119, ठीक। सारी सेंटीमीटर में वैल्यू है तो इसको भी सेंटीमीटर लिख दो, PQ बराबर 119 सेंटीमीटर। कहीं दिख रहा है ऑप्शन में PQ बराबर 119 सेंटीमीटर, डी ऑप्शन, तो D is the right answer, ठीक। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिर्फ प्रमेय एक लगी है, प्रमेय का मैंने स्टेटमेंट भी लिख दिया है ताकि इंपॉर्टेंस क्लियर हो जाए, बस पाइथागोरस प्रमेय लगानी, आंसर आ जाएगा, ठीक। अगर ये ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन आएगा तो थोड़ा ऐसे तुम करोगे, वैसे मैक्सिमम चांस रहते हैं ऑब्जेक्टिव में आएगा तो तुम पहचान लोगे ये फिगर। आप डायरेक्ट अपना ये पाइथागोरस लगाया, कहीं रफ में हल किया, सीधे 119 निकला, सीधे आंसर मारे, आगे बढ़ गए, ठीक। डी माना कि डी है, सीधे आंसर मारोगे, उसमें आंसर लिखना ही होता है। जब वैकल्पिक क्वेश्चन आता है डायरेक्ट आंसर लिखना होता है, उसको सॉल्व नहीं करना होता है, कोई दिक्कत नहीं। आप क्वेश्चन नंबर डालो, उत्तर और सीधे आंसर लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, जो वैकल्पिक प्रश्न हो।
फिर जब अगर ये एक या दो नंबर में पूछा जाता है तो आप पाइथागोरस लगा दो, फिर आप लिख दो। एक नंबर में है तो पाइथागोरस प्रमेय लगा लिख दो, दो नंबर में है तो प्रमेय भी लगा के लिख दो। वो इस प्रकार से डिवाइड करो कि नंबर लगे कि आपने उतने नंबर का किया है क्वेश्चन, मतलब उतना हमने दिया है उसको, ठीक है। चले आगे। तो बस 10.1 इतनी बड़ी है, इसी प्रमेय पर आधारित एक प्रमेय बहुत इंपॉर्टेंट है, एक इस प्रकार का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बाकी आप सारे क्वेश्चन कर लोगे उसमें कोई दिक्कत नहीं, आप ट्राई करना सारे लगा लोगे। चलते हैं 10.2 की ओर, बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज, यहां से लॉन्ग भी क्वेश्चन आएगा, अच्छे क्वेश्चन सारे यहीं से बनने वाले हैं, ठीक। लॉन्ग भी लास्ट में करेंगे और सरल सरल क्वेश्चन बनते हैं। देखो अब क्या कह रहा है 10.2 में, 10.2 प्रमेय क्या कहती है, अभी फिर से डायग्राम पे ना जाना, फिर से मैं लिखता हूं। कह रहा है कोई हमारे पास एक बा बिंदु से वृत्त पे खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाइयां बराबर होती है। अभी मैंने एक बात करी कि कोई वृत्त है, अभी उस फिगर पे ना जाना जो पीछे है, गंदा फिगर बनता है वैसे ही बना लेते हैं। मान लो हमारे पास कोई एक ये वृत्त है और बना लेते हैं, इसके क्लोन ले लो, ठीक। कोई भी मान लो वृत्त है, मैंने वृत्त ये तीन वृत्त ले लिए फॉर एग्जांपल, अभी समझ लो, मैं समझ आने के लिए लिए केवल। अगर वृत्त के बाहर स्थित तुम कोई भी बिंदु लेते हो, मान लो हमने एक ये बिंदु ले लिया, इस बिंदु से अगर इस वृत्त पर स्पर्श रेखाएं खींचनी है तो तुम दो ही स्पर्श रेखाएं खींच सकते हो। ये बात अभी मैंने पीछे भी कही, आप कभी दो से ज्यादा स्पर्श रेखाएं नहीं खींच सकते हो। आप ट्राई करके देख लेना, आपको लग रहा है कहीं और खींच सकते हैं, क्या हम ऐसे कुछ कर सकते हैं, इस पर छेदक रेखा हो जाएगी, क्या हम ऐसे कुछ कर सकते हैं, ये भी छेदक हो जाएगी, बिल्कुल पास से कुछ करोगे तो भी छेदक रेखा हो जाएगी, सारी छेदक रेखाएं हो जाएंगी। यहां पर बिंदु ले लो, कहीं भी ले लो, ये क्यू बिंदु है, यहां से अगर खींचोगे तो भी स्पर्श रेखा दो ही खींच सकते हो, हमेशा दो ही स्पर्श रेखा खींच सकते हो। यहां से ले लो, यहां से भी खींचोगे तो भी दो ही खींच सकते हो, कहीं भी हो यार, यहां ले लो तुम, यहां से, यहां से एकदम बिल्कुल पास में, यहां से भी खींचोगे तो, तो भी दो ही खींच पाओगे। दो से अतिरिक्त तुम स्पर्श रेखाएं नहीं खींच सकते। तुम किसी भी वृत्त की बात कर लो, किसी भी वृत्त में तुम बाहर का कोई भी बिंदु लेते हो तो दो ही स्पर्श रेखाएं खींच सकते हो। अगर अंदर कोई बिंदु है, मान लो ऐसा कोई बिंदु है कि ये वृत्त है और फिर तुम्हें स्पर्श रेखाएं खींचनी, केवल एक स्पर्श रेखा खींचनी, कोई बाहर से नहीं लेना है, इसी, इसी वृत्त पर खींचनी, तो आप अनंत स्पर्श रेखाएं खींच सकते हो। यहां भी, यहां भी, यहां भी, यहां भी, यहां भी, यहां भी। उसमें बिंदु स्थिर नहीं है, बिंदु कहीं से भी हो, आप इस वृत्त पर केवल स्पर्श रेखाएं खींच सकनी है तो आप अनंतों खींच सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं। लेकिन अगर तुम्हें किसी वृत्त के बाहर बिंदु से स्पर्श रेखाएं खींचनी है तो तुम दो ही स्पर्श रेखाएं खींच सकते हो। सीधी सी बात ये बस बताना चाह रहा हूं, ठीक। ये बात तो क्लियर हो गई। अब चलते हैं अपने क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में कह रहा है क्वेश्चन में यह कह रहा है कि बा बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाइयां बराबर होती है। ये हमने एक बा बिंदु क्यों ले लिया, मान लिया कि ये पी बिंदु पर स्पर्श करती है, ये आर बिंदु पर स्पर्श करती है। तो ये कह रहा है कि जब बा बिंदु से स्पर्श रेखाएं खींचेंगे तो क्यू से पी, मतलब ये क्यू पी बराबर होगी क्यू आर के। बस ये यहां पर सिद्ध करना है, हमें ये प्रूव करके दिखाना है कि इनकी लंबाइयां जो होंगी स्पर्श रेखाओं की ये बराबर होंगी। वही वो डायग्राम बना हुआ है। चलते हैं अब क्वेश्चन की तरफ अपने। क्या हमें दिया गया है, पहले वही चीज लिखते हैं, दिया है, ठीक। आराम से ही पढ़ा रहे हैं, देखो ऐसा नहीं लगेगा कि वन शॉट ऐसा लगेगा डिटेल में लेक्चर चल रहा है, क्योंकि ज्यादा बड़ा लेक्चर नहीं है, डेढ़ घंटे में निपट जाएगा, डेढ़ से बहुत ज्यादा एक घंटे चालीस मिनट में निपट जाएगा, पूरा एक ही बार में कवर करेंगे। लेकिन इसको अगर तुम प्रॉपर देख लोगे, इस वजह से मैं आराम में पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि अगर किसी के कॉन्सेप्ट छूट भी गए हैं किसी लेक्चर में, किसी ने नहीं पढ़ा है तो भी वो समझ जाएगा, सारी चीजें समझ लेगा अगर किसी ने पहली बार भी देखा है, ठीक है। तो इस वजह से मैं थोड़ा स्लो पढ़ा रहा हूँ, इसलिए परेशान नहीं होना, बस आराम से पढ़ो, एक डेढ़ घंटे लग के पढ़ो, बैठ जाओ पूरे लेक्चर, बस पूरा लेक्चर मन से देख लेना, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। क्या दिया है हमें, बा बिंदु एक पता होगा और वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं हमें पता होंगी, सीधी बात यह है, ठीक। अगर हमें क्या पता, हमें मान लो एक वृत्त पता होगा, पहले लिख देते हैं ओ केंद्र वाले, ओ केंद्र वाले वृत्त की स्पर्श रेखाएं कौन कौन सी, पी क्यू और पी आर है, पी क्यू व पी आर है। इतनी बात तो हमें पता है, यही तो इसने लिखा है। क्या लिखा है देखो, बा बिंदु से बा बिंदु, अच्छा बा बिंदु तो एक लिख देते यार कि बा बिंदु भी तो है। ओ केंद्र वाले वृत्त की स्पर्श रेखाएं ओ क्यू आर पी आर है। रुको पहले ये लिखते हैं, बा बिंदु भी आना चाहिए भाई, बा बिंदु भी तो पता है हमें। ओ केंद्र वाले वृत्त का या पहले बा बिंदु लिखे, बा बिंदु पी से लैंग्वेज बना ले, कोई भी बना लो, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। हाँ ऐसे ही स्टार्ट करते हैं, वो ज्यादा सही रहेगा। देखो बा बिंदु, सीधे बा बिंदु से स्टार्ट करते हैं। बा बिंदु पी से ओ केंद्र वाले, ओ केंद्र वाले वृत्त पर, बा बिंदु पी से ओ केंद्र वाले वृत्त पर स्पर्श रेखाएं कौन सी स्पर्श रेखाएं हैं? पी क्यू व पी आर है, पी क्यू व पी आर है। ठीक, इतनी बात हमने लिख ली। हमें क्या पता था, क्वेश्चन में ऊपर पढ़ो, लिखा था कि बा बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाइयां बराबर। जो ऊपर शब्द आए हैं बस वही चीजें हमें पता है, मतलब कि एक बा बिंदु पता है, एक वृत्त पता है और स्पर्श रेखाओं की लंबाइयां बता रहा है, बराबर ये तो सिद्ध करना है, मतलब स्पर्श रेखाएं पता है। तो बा बिंदु से पी, बा बिंदु पी से ओ केंद्र वाले वृत्त पर स्पर्श रेखाएं पी क्यू और पी आर है, ये हमने मान लिया, पी आर खींची है, ये अब सीधी सी बात है, पी आर है। ठीक, ये बात हमें पता है। अब यहां पर चलते हैं, हमें सिद्ध क्या करना है, हमें सिद्ध करना है, ये तो दिया था, अब लिखते हैं सिद्ध करना है। सिद्ध तुम्हें यह करना है कि लंबाइयां बराबर है, मतलब कि पी क्यू पी आर के बराबर है, बस यही सिद्ध करना है। पी क्यू जो है वो बराबर है पी आर के, ये तो आसान कोई बात नहीं। रचना क्या करते हैं, रचना देखो इसमें क्या करिए, वो डॉटेड वाली जितनी चीजें हैं वो सब रचना में है। रचना हमने ये की, अब देखो इससे हम क्या करेंगे, सबसे रचना इंपॉर्टेंट क्या हुआ, अब यहाँ पे 10.1 प्रमेय का उपयोग लेंगे। आपको पता है कि ये स्पर्श बिंदु है, क्यू बिंदु हमारे पास क्या हो गया, स्पर्श बिंदु ही तो हो गया। अब ये क्यू बिंदु हमारे पास एक स्पर्श बिंदु है, अगर इसको ऐसे आगे बढ़ा दूं, इसको आगे बढ़ा दूं तो क्यू और आर स्पर्श बिंदु है, तो ये हमें पता है कि ये लंब होगा। अरे त्रिज्या है, इस स्पर्श रेखा पर लंब होगी। ये त्रिज्या ओ आर जो है, ओ से आर जो स्पर्श बिंदु को मिलाया है, जो स्पर्श बिंदु से ये त्रिज्या जा रही है, ये इस स्पर्श रेखा पर लंब होगी, ये भी लंब होगी, ये भी लंब होगी, ये बात तो हमें पता है। तो वही हमने किया, पहले क्या किया, ओ से क्यू को मिलाया, ओ से आर को मिलाया और ओ से पी को मिलाया, बस इतना काम हमने रचना में किया। फिर उत्पत्ति में हमें यह पता हो जाएगा कि ये लंब है, ये लंब है। 10.1 से अगर लंब है तो हमारे दो त्रिभुज मिल जाएंगे, एक तो ओ पी क्यू, एक ओ पी आर, दोनों में पाइथागोरस प्रमेय लगा देंगे, आंसर आ जाएगा। देखो क्या करते हैं, पहले अभी रुको। रचना में हमने क्या किया, रचना में मैंने इतना काम किया जो डॉटेड से लिखा है, ओ से क्यू को, ओ से क्यू, क्यू को, ओ से आर को, ओ से कॉमा लगा के ओ से आर को तथा ओ से पी को मिलाया, बस इतना किया। क्या किया, ओ से क्यू को, ओ से आर को तथा ओ से पी को हमने मिला दिया। इससे फायदा यह हुआ, अब हम चलते हैं उपपत्ति की ओर, उपपत्ति करते हैं। उपपत्ति का मतलब समझते हो ना, प्रूफ।
अब प्रूफ की तरफ चलते हैं। प्रूफ में हमें करना क्या, अब हमें ये पता हो गई 10.1 प्रमेय से कि ये त्रिज्या हमारे पास क्या हो गई, एक स्पर्श रेखा हो गई। अगर ये स्पर्श रेखा है तो ये त्रिज्या पर क्या हो जाएगी, यहाँ पे लंब हो जाएगी। ये स्पर्श रेखा है तो ये भी क्या हो जाएगी, लंब हो जाएगी। तो दो हमारे पास समकोण त्रिभुज मिल जाएंगे, एक ओ पी क्यू, एक ओ पी आर। ठीक, ये बात हमें पता है। तो उत्पत्ति में हम सीधे स्टार्ट करते हैं। हम्म, लिखते हैं, क्या लिखते हैं कि हमारे पास सीधे हम प्रमेय से ही लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं, कि ओ क्यू जो है वो लंबवत है पी क्यू पर तथा ओ आर जो है वो लंबवत है किसके, ओ आर जो है वो लंबवत है पी आर के। ठीक, ये आपको पता है। प्रमेय आप लिख सकते हो, साइड में आप प्रमेय भी लिख सकते हो। इस प्रमेय के 10.1 प्रमेय से आपको ये पता है, ब्रैकेट में आप लिख दो प्रमेय से, ठीक, कि ये हमारे पास इस पे लंब है, ये हमारे पास इस पे लंब है। तो लिखते हैं अतः त्रिभुज, कौन से त्रिभुज से, ओ पी क्यू से, ओ पी, पहले ऊपर वाला ले रहे हैं ओ पी क्यू, तो ओ पी क्यू से। अब फिर से वही बात, 90 डिग्री के सामने वाली भुजा क्या होती है, कर्ण। तो ये क्या है, ओ की, ओ पी हमारे पास क्या है, कर्ण है। 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण, 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण, मतलब ओ पी दोनों में कर्ण है। तो यहां पे हम लिखते हैं ओ पी का स्क्वायर बराबर ओ पी का स्क्वायर बराबर ओ क्यू का स्क्वायर और क्यू पी का स्क्वायर, ओ क्यू का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर। इसको डाल दो समीकरण एक। अब ले लो ये वाला ओ पी आर, त्रिभुज ओ पी आर से, ओ पी आर में क्या हो जाएगा, ये भी कर्ण है ओ पी, तो ओ पी का स्क्वायर बराबर, दोनों तरफ ओ पी मिल जाएगा ना हमें, ओ पी का स्क्वायर बराबर ओ पी का स्क्वायर बराबर ओ आर का स्क्वायर प्लस पी आर का स्क्वायर, पी आर का स्क्वायर। ठीक, ये बात हो गई। अब देखो एल एच एस दोनों तरफ बराबर है, ओपी यहां भी है, ओपी का स्क्वायर यहां भी है, तो आर एच एस अपने आप बराबर हो जाएंगे। समीकरण एक व दो से, समीकरण, अरे भाई जगह ही नहीं है तो गड़बड़ कर दिया तुमने, जगह तो होनी चाहिए थी, जगह तो बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ हो सकता है यहाँ पे, थोड़ी जगह बनाई जाए ना, रुको इसको इधर शिफ्ट कर लेते हैं थोड़ा सा, और इसको इधर शिफ्ट कर लेते हैं, बस एक मिनट का टाइम देना, जगह की कमी है थोड़ा सा।
ठीक, ये दिया था, ये सिद्ध कर लिया। इसको भी यार इधर ले लेते हैं यार, रुकना। ठीक, और इसको भी शिफ्ट करते हैं थोड़ा सा, आ जाएगा इधर, दिखेगा तुम लोगों को, दिखेगा दिखेगा दिखे दिखेगा। यहाँ से ले लेते हैं, इतना ले लेते हैं, समीकरण एक ले लो केवल, इतना इतना दिखेगा आराम से। हम्म, अब जगह बना ली हम लोगों ने, ठीक, जगह बनानी थी भाई, एक मिनट का टाइम दे दिया, बहुत धन्यवाद आपका। हमने ये त्रिभुज ले लिया, वो त्रिभुज ले लिया। अब समीकरण एक व दो से मैं लिखता हूं नीचे, समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से कह सकते हैं कि हमारे पास एल एच एस जब बराबर है तो आर एच एस बराबर हो जाएगा। आर एच एस इसका ले लेते हैं पहले, ओ क्यू का स्क्वायर, अरे ओ क्यू सबके ब्रैकेट लगा लेते हैं, ओ क्यू का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर बराबर ओ आर का स्क्वायर प्लस पी आर का स्क्वायर। अब अच्छा एक इंपॉर्टेंट बात, यहां से छोटी सी और बात, क्या छोटी सी बात, ओ क्यू और ओ आर दोनों क्या है, त्रिज्या है, ये भी आर होगी, ये भी आर होगी, दोनों त्रिज्याएं हैं, ये भी आर है, ये भी आर है, क्योंकि क्या है, त्रिज्या है, आपको पता है कि ये भी त्रिज्या है और ये भी हमारे पास क्या है, त्रिज्या, इसलिए हमने दोनों को आर से दिखाया, मतलब ये बराबर होंगी। सीधी सी बात ये कि दोनों दूरी बराबर होंगी, ओ, ओ क्यू जो है वो ओ आर के बराबर होगी, तो ये दोनों आर के बराबर मैंने मान ली कि ओ पी बराबर ओ क्यू बराबर ओ आर, ठीक, यहां से लिख दो। अब ओ क्यू, ओ क्यू हमारे पास क्या है, आर, तो आर का स्क्वायर ये हो जाएगा पी क्यू का whole square equal to O R, ये भी क्या है, आर का स्क्वायर, फिर क्या हो जाएगा, पी आर का होल स्क्वायर, आर से स्क्वायर का आर स्क्वायर का काम खत्म, क्या बचेगा, पी क्यू स्क्वायर बराबर पी आर, तो हमारे पास बचा पी क्यू का स्क्वायर बराबर पी आर का स्क्वायर। यहां से आप क्या लिख सकते हो, पी क्यू बराबर पी आर, दोनों तरफ स्क्वायर है, स्क्वायर से स्क्वायर हट गया, मैं इधर लिख देता हूं साइड में, यहां से लिख देते हैं पी क्यू बराबर पी आर, यही प्रूव करना था।
ठीक, तो क्या आ जाएगा, यहां से आप लिख सकते हो पी क्यू बराबर पी आर। देख लो भाई, ध्यान से देख लो एक बार पूरे क्वेश्चन को, पूरा आंसर आप एक बार ध्यान से देख लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दस सेकंड दे रहे हैं आप भाई, आप देख लो आराम से दस पंद्रह सेकंड में। किसी को कोई डाउट, कोई समस्या तो नहीं भाई? आसान है वैसे क्वेश्चन, कुछ भी नहीं किया है, सिंपल हमने क्या किया है, दो समकोण त्रिभुज हमने निकाले कैसे भी, और दोनों में पाइथागोरस प्रमेय लगाई है और सॉल्व कर दिया है। चलें आगे, क्लियर है यहां तक? अब इस पर क्वेश्चन करते हैं, कैसे क्वेश्चन आएंगे इस पे। जैसे पहला क्वेश्चन ये लिया है, बहुविकल्पी टाइप का है, अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है बिंदु Q से एक वृत्त स्पर्श रेखा की लंबाई 24 सेंटीमीटर, Q की केंद्र से दूरी 25 सेंटीमीटर, वृत्त की त्रिज्या है। अच्छा, कह रहा है एक बिंदु Q है कहीं वृत्त पर, एक बिंदु Q से वृत्त से एक वृत्त की स्पर्श रेखा की लंबाई दी गई। अच्छा अच्छा, ठीक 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 भाई, कोई बात नहीं। देखो क्या दिया गया है, एक वृत्त है, चलो ये एक वृत्त है, इस वृत्त से कहीं कुछ दूरी पर कहीं बिंदु Q है, यही तो कह रहा है, एक बिंदु Q से एक वृत्त पर स्पर्श रेखा है, मतलब बिंदु Q से स्पर्श रेखाएं खींची गई हैं। तो मान लिया कि बिंदु यहां पर हमारे पास Q है, हमने कोई बिंदु यहां पर Q मान लिया, कोई दिक्कत नहीं। इस Q से हम दो ही स्पर्श रेखाएं खींच सकते हैं, एक तो ये, एक इसके नीचे खींच सकते हैं, बस दो ही खींच सकते हैं। एक स्पर्श रेखा की इसने लंबाई दी है, क्या दिया है इसने, दिया है कि Q से एक वृत्त पर स्पर्श रेखा की लंबाई 24 सेंटीमीटर। मान लिया Q से हमने ये एक स्पर्श रेखा खींची, इसकी लंबाई हमें दी गई है 24 सेंटीमीटर। ठीक, ये बिंदु का नहीं दिया गया तो हम मान लेते हैं कि ये बिंदु हमारे पास क्या है, P बिंदु मान लेते हैं। वृत्त का केंद्र मान लो, ये हमारे पास वृत्त का केंद्र है O। आगे क्या दिया है, Q की केंद्र से दूरी, Q से केंद्र तक की दूरी दी गई है, क्या है, 25 सेंटीमीटर, ये 25 सेंटीमीटर है। क्या कह रहा है, वृत्त की त्रिज्या बतानी है, त्रिज्या मतलब कि ये ओपी बताना है। क्या बताना है, ये ओपी बताना है। हमें बिंदु Q से P तक की दूरी पता है, बिंदु Q से केंद्र तक की दूरी पता है, ये ओपी बताना है। अब फिर से आपको पता है ये क्या है, लंब है। क्या है, लंब है। प्रमेय आप फिर से 10.1 वाली ही अभी यूज हो रही है कि आपको पता है कि इस स्पर्श बिंदु की त्रिज्या से जो हमारे पास इस स्पर्श बिंदु से जो त्रिज्या है, इस स्पर्श रेखा पर लंब होती है, तो ये त्रिज्या जो है ये स्पर्श रेखा पर लंब है 10.1 से, तो ये तो लंब है, मतलब ये 90 डिग्री, मतलब 90 डिग्री के सामने वाली भुजा ये कर्ण, ये हमारे पास हो गया आधार, ये हो गई लंब, तो लंब हमें यहाँ पर निकालना है। ठीक, 90 डिग्री सामने वाली भुजा कर्ण, ये हो गई आधार, ये 90 डिग्री वाले लंब है, तो लंब हमें यहाँ पर ज्ञात करना है। सिंपल एक बार याद करना है, कर्ण आप पहचान लो, बाकी आप आराम से निकाल लोगे। बस पाइथागोरस प्रमेय लगा दो। हम लिखते हैं सीधा त्रिभुज, कौन सा त्रिभुज बनना है, ओ पी क्यू या ओ क्यू पी लिख लो, ओ क्यू पी से कोई भी त्रिभुज ले लो, ओ पी क्यू से हम लिखते हैं, पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं, पाइथागोरस प्रमेय, सीधे पाइथागोरस प्रमेय लगाओ। जैसे ही आप पाइथागोरस प्रमेय लगाओगे, कर्ण का स्क्वायर ओ क्यू का स्क्वायर, ओ क्यू का होल स्क्वायर बराबर ओ पी का स्क्वायर प्लस पी क्यू का होल स्क्वायर। ये हमारे पास कितना है 25, ओपी हमारे पास निकालना है। ओपी अगर हम ये आर मान लें, इसको आर निकालना है, त्रिज्या है, इसको हम आर मान लेते हैं कि ये त्रिज्या आर है जो हमें ज्ञात करना है, इसको जगह सीधा आर लिखो, थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में। तो आर हमें निकालना है। पी क्यू हमारे पास कितना है 24 का स्क्वायर, ये हो गया 625, 24 का स्क्वायर 576 बराबर आर स्क्वायर। ठीक, माइनस कर लेते हैं इससे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से 15 से 6 गए, 9 6 15 9 बचेगा, 12 में से 7 चले गए, यहाँ बचेगा 11। अच्छा, तो 11 में से 7 चले गए, 4, 49 बचेगा आर स्क्वायर, तो आर बराबर आ जाएगा 7, और सेंटीमीटर में है तो 7 सेंटीमीटर, कहीं है ऑप्शन में 7 सेंटीमीटर है ना, 7 सेंटीमीटर भाई, ए ए ऑप्शन राइट, 7 सेंटीमीटर इज द आंसर. बस वही एक प्रमेय लगनी थी कि वो हमारे पास लंब होगी, आप कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर आधार का स्क्वायर कर दो, आंसर आ जाएगा। क्लियर है? आसान क्वेश्चन था 10.1 का, पहला क्वेश्चन था ये, उसी के क्वेश्चंस लिए हैं, अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो हैं वो सारे करेंगे। लॉन्ग क्वेश्चन भी अभी आएंगे दो दो पेज के भाई, वो भी करने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, इसमें एक दो क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, कह रहा है आकृति 10.11 में यदि टीपी टीक्यू केंद्र ओ वाले किसी वृत्त की दो स्पर्श रेखाएं इस प्रकार हैं कि पी ओ क्यू 110 डिग्री है तो टी पी क्यू का मान ज्ञात करो। कह रहा है P O Q, P O Q हमारे पास 110 डिग्री है, हमें मान किसका निकालना है, P two Q, P T Q, इसका मान निकालना है। ये वैल्यू हमें फाइंड करनी है इस कोण की, निकल आएगी, कोई दिक्कत नहीं। अरे सबसे इंपॉर्टेंट बात, बहुत आसान तरीके से निकलेगी। देखो कैसे, यहां से देखो, ये देखो, अगर पूरा देखना जो मैं दिखाना चाह रहा हूं फिगर देखो, पी ओ क्यू टी, इसको हटाओ पहले, पी ओ क्यू टी एक चतुर्भुज नहीं है, देखो 1 2 3 4, चार भुजाएं, पी ओ क्यू टी हमारे पास क्या है, एक चतुर्भुज है, और चतुर्भुज के चारों अंतःकोणों का योग 360 डिग्री होता है। जैसे त्रिभुज का 180 डिग्री होता है, ऐसे चतुर्भुज का 360 डिग्री होता है। और आपको यह पता है कि 110 डिग्री है, और ओ से पी पर जाओगे तो ओ से पी पर हमारे पास क्या है, ये हमारे पास एक स्पर्श रेखा है, टी बिंदु टी से दो स्पर्श रेखाएं खींची गई हैं। बिंदु टी से दो स्पर्श रेखाएं कौन सी हैं, टीपी और टीक्यू, यही तो बोल रहा है। टीपी और टीक्यू केंद्र ओ वाले किसी वृत्त पर हमारे पास स्पर्श रेखाएं हैं, तो टीपी और टीक्यू स्पर्श रेखाएं, मतलब ये हमारे पास 90 है, और ये भी 90 है, ये भी 90, ये भी 90, ये 110, तो ये वैल्यू आराम से निकाल लोगे क्योंकि तीनों कोण अंतः कोणों का योग क्या होता है 100, हमारे पास 360 डिग्री। हम लिखते हैं यहाँ पे सीधे ये लिखो चतुर्भुज, चतुर्भुज, मोटापन ज्यादा आ गया इसको हटाओ, लिखते हैं चतुर्भुज, चतुर्भुज, कौन सा चतुर्भुज, पी ओ क्यू टी लिख देते हैं, पी ओ क्यू टी एक चतुर्भुज है, एक चतुर्भुज है, ठीक। आता क्या आता कि हमारे पास कोण कौन कौन से कोण, कोण P प्लस कोण Q प्लस कोण T प्लस कोण O, कौन सा कौन सा रहेगा, बीच में कोई रह गया क्या, कौन सा रह गया, P O प्लस Q और प्लस का T इक्वल टू 360 डिग्री। सारी वैल्यू रख दो। कोण P हमारे पास कितना है 90, कोण O हमारे पास कितना है 110, कोण Q हमारे पास कितना है 90 और ये T निकालना है बराबर 360। 90 90 180 और 110, 180 और 110 कितने हो गए 290 है, हाँ 290 हो गए। तो 290 प्लस कोण T 360, तो 360 माइनस 290 70 आ जाएगा, 70 डिग्री आ जाएगा भाई, सब डिग्री है तो 70 डिग्री आ जाएगा आंसर। कहीं दिख रहा है 70 डिग्री भाई, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, पता है ना क्योंकि हमारे पास स्पर्श रेखा है तो ये भी लंब होगी तो 90 होगा, लंब है मतलब 90, ये भी 90 है, वो टी हमारे पास निकल आएगा सिर्फ चतुर्भुज की प्रॉपर्टी से। इसमें तो खास वृत्त का, वृत्त का यूज था तो भाई स्पर्श रेखा की प्रॉपर्टी तो यूज करनी थी, लेकिन चतुर्भुज भी देखो काम आ गया यहाँ पे। तो पुरानी वाले पाप जो किए वो याद आते रहेंगे कि पाप आप नहीं करना, कि हमें पता होना चाहिए कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 डिग्री होता है, देख लो भाई, तो उसी का यूज आ गया यहाँ पर। तो पुराने पाप बिल्कुल ना करो, सब पढ़ते रहो अभी से, क्योंकि कहीं ना कहीं सारी चीजें मिलेंगी। अभी देखो टेंथ के पढ़ रहे हो ना, वो इलेवन ट्वेल्थ में कहीं ना कहीं बहुत जगह काम आएगा। फिर वहाँ कहेगा कि तुमने पुराने पाप किए सर हम टेंथ में पढ़े नहीं थे, उस समय सर ये दिक्कत थी, एक्सक्यूजेस बहुत हैं, समस्याएं बहुत हैं कि सर उस समय हम ये था, उस समय ये था, उस समय ये था। जेन्युइन समस्या समस्या है, लेकिन फर्जी समस्या नहीं भाई। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक, कोई दिक्कत तो नहीं? चले आगे, हो गया सभी का। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन सातवां क्वेश्चन लिया है संकेंद्री वृत्त का। संकेंद्री वृत्त का मतलब क्या है? अच्छा पहले ये बात समझ लो। संकेंद्री वृत्त का मतलब ये है, जैसे एक वृत्त हमने ये खींचा, ठीक, और इसी का हमने क्लोन ले लिया, अरे रुको एक साथ काम करो, एक मान लो हमने वृत्त लिया, संकेंद्री का का मतलब होता है जिनके केंद्र हमारे पास, ठीक, हाँ, हाँ, ठीक। संकेंद्री वृत्त का मतलब क्या होता है? संकेंद्री वृत्त का मतलब होता है जिन वृत्तों के केंद्र समान हो। मतलब कि इस वृत्त में देखो, एक ये वृत्त है, एक ये वृत्त है, दो वृत्त हैं। इस वृत्त का मान लो यहाँ पर केंद्र है ये ओ, ओ इस वृत्त का भी केंद्र है, ओ इस वृत्त का भी केंद्र है। तो ओ क्या बोलेंगे? ओ जो है वो संकेंद्री केंद्र है और संकेंद्री है मतलब दोनों का केंद्र समान है। तो संकेंद्री वृत्त कौन हो जाते हैं? जब किन्हीं दो वृत्तों का केंद्र एक होता है, जब वृत्तों का अलग-अलग वृत्तों का केंद्र जब हो वो समान हो, मान लो और भी खींच सकते हैं ऐसे कि यही केंद्र पे, और बस इसका कंपास तुमने एक वो नोक वाला जो पॉइंट है, जो जो सुई जैसा रहता है उसको ऐसा रखा और पेंसिल वाला पॉइंट ऐसे बढ़ाते गए, फिर खींच दिया, फिर बढ़ाया, फिर खींच दिया, कम किया, फिर खींच दिया, कितना भी बढ़ा के वो सारे संकेंद्री वृत्त बनेंगे। केंद्र तुमने स्थिर रखा, अलग-अलग त्रिज्याओं के तुमने वृत्त खींच दिए, तो उन्हें संकेंद्री वृत्त बोलेंगे। यही यहाँ पर ये बात कर रहा है कि एक तुम्हारे पास क्या है, दो संकेंद्री वृत्त है, मतलब दो संकेंद्री मतलब कि जिनके केंद्र समान है, दो ऐसे वृत्त हैं। तो एक हमने वृत्त ये मान लिया छोटा वाला, एक बड़ा वाला, इनका केंद्र ओ हमने ये समान मान लिया, जिनकी त्रिज्याएँ पांच और तीन है। ऑब्वियसली बड़ी बात है कि पांच है जो बड़े वाले वृत्त की त्रिज्या है और जो तीन है वो छोटे वाली वृत्त की त्रिज्या है। अच्छा, क्वेश्चन में आगे भी कुछ लिखा है, देखो कह रहा पांच सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर है। बड़े वाले वृत्त, बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात करो जो छोटे वृत्त की स्पर्श करती हुई जाती हो। कह रहा है कि बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात करो, बड़े वृत्त पर कोई जीवा है जो छोटे वाले वृत्त को स्पर्श करती हुई जाती है, ये तो कह रहा बड़े वाले वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए जो छोटे वृत्त को स्पर्श करती है। मान लो हम कोई एक स्पर्श रेखा खींच रहे हैं, बड़े वाले वृत्त पर एक जीवा खींचते हैं जो छोटे वाले वृत्त को क्या करती है, स्पर्श करती है। कुछ इस प्रकार से मैंने खींच दी कि ये मैंने एक मान लो ए बी एक जीवा खींची, जीवा तो जानते हैं, अभी बात कर ली, वृत्त के दो बिंदुओं को मिला देते हैं परिधि के तो वो जीवा हो जाती है। इस प्रकार से जीवा खींची कि वो छोटे वाले वृत्त के लिए एक स्पर्श रेखा है, तो ए बी इस छोटे वाले वृत्त के लिए स्पर्श रेखा भी है और बड़े वाले वृत्त के लिए जीवा भी है। ये बात हमें दिख रही है, इस क्वेश्चन में कहा था। बड़े वाले वृत्त की त्रिज्या जो हमारे पास है वो हमें बोल रही है पांच सेंटीमीटर की है, तो ये पांच सेंटीमीटर हो गई, कोई दिक्कत नहीं। छोटे वाले वृत्त की जो त्रिज्या है वो हमारे पास तीन सेंटीमीटर की हो गई।
बस क्वेश्चन सॉल्व हो गया। क्योंकि आपको पता है जो जीवा हमने खींची है तो छोटे वाले वृत्त पर आओ तो छोटे वाले वृत्त में वो जीवा क्या है, स्पर्श रेखा है, और स्पर्श रेखा पर त्रिज्या हमारे पास क्या होती है, हमेशा लंब होती है। इस स्पर्श बिंदु को अगर हम बिंदु P बोल दें तो स्पर्श बिंदु से P से जो केंद्र को मिलाने वाली त्रिज्या है वो इस स्पर्श रेखा पर लंब होती है, मतलब कि ये क्या होती है, 90 डिग्री। तो तीन है पांच है, ये हम नहीं निकाल सकते, ये एपी निकल आएगी ना समकोण त्रिभुज लग के, पाइथागोरस लगा देंगे तो एपी निकल आएगा। और आपको पता है नाइन्थ क्लास में एक प्रमेय पढ़ी थी कि वृत्त पर कोई अगर जीवा है, वृत्त में कोई जीवा है तो केंद्र से जब उस पर लंब डाल देते हैं तो वो जीवा को समद्विभाजित करता है, मतलब दो समान भागों में विभक्त करता है। अगर किसी वृत्त में केंद्र से जीवा पे डाला गया लंब जीवा को दो भागों में समद्विभाजित करता है, दो समान भागों में निकालता है। अगर एपी आ जाएगा तो ये हमारे पास पीबी भी आ जाएगा, क्योंकि ये जितनी होगी इतनी ये होगी, दोनों को जोड़ देंगे तो एबी आ जाएगा, वही जीवा की लंबाई चाहिए। कर लो, आसान हो गया क्वेश्चन। स्टार्ट करते हैं, सीधा स्टार्ट करो, कुछ नहीं करना है। मैंने सीधा लिखा ओ पी ए से, सीधे लिखो, कहां से, ओ पी ए से। अरे प्रमेय लिखना चाहो तो लिख लो, अ, लेकिन यहीं से लिख सकते हो, कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं आप, कौन सा हमें वो करना है। लिखते हैं त्रिभुज ओ ए पी में पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय, ठीक। पाइथागोरस प्रमेय क्या कहती है कि हमारे पास जो कर्ण का स्क्वायर है, मतलब कि ए ओ ए का स्क्वायर जो है वो बराबर होगा ओपी का स्क्वायर और प्लस के एपी के स्क्वायर के। तो ए का स्क्वायर है ये पांच का स्क्वायर, ओपी का हमारे पास है तीन का स्क्वायर और एपी हमें निकालना है। तो ये आ गया पच्चीस, तीन का स्क्वायर इधर आएगा तो नौ हो जाएगा, ये ये एपी का स्क्वायर। तो एपी बराबर क्या आ गया, एपी का स्क्वायर बराबर आ गया सर सोलह, तो एपी बराबर आ गया चार। ठीक, तुम्हें पता है एपी बराबर चार आ गया। अब तुम वो चीज लिख सकते हो कि किसी वृत्त के, क्या लिखोगे, पहले इसको इधर शिफ्ट करें, किसी वृत्त पर, वृत्त की जीवा पर केंद्र से डाला गया लंब, केंद्र से डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है या को दो समान भागों में विभाजित करता है। सीधे ये लिखो सीधी भाषा में, दो समान भागों में विभाजित करता है। अतः समान भागों में विभाजित करने का मतलब क्या हो गया कि जो ये एपी होगा हमारे पास, ये एपी की जो लंबाई है वो बराबर है इस बीपी के लंबाई के। तो यहां से लिखोगे एपी बराबर बीपी, ठीक, ये एपी जो होगा वो बीपी के बराबर है और एपी कितना आया चार, तो ये पूरा दोनों किसके बराबर हो गए चार के। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है जीवा की लंबाई। तो जीवा क्या है एबी, तो जीवा लिखो, यहीं पे ना छोड़ देना, जीवा क्या है एबी, तो एबी बराबर हम क्या लिख सकते हैं एपी प्लस बीपी, ये तो लिख सकते हैं एपी प्लस बीपी या पीबी लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है, वो दोनों बातों का मतलब एक ही है। एबी बराबर हो गया चार प्लस चार, मतलब कि आ जाएगा आठ सेंटीमीटर, सेंटीमीटर में है सब, तो आठ सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा। जीवा की लंबाई कितनी है आठ centimetre, that's your answer, clear. तो जीवा की लंबाई हमारे पास आठ सेंटीमीटर की यहां से निकल आएगी, क्लियर। अब कुछ ही क्वेश्चन बचे हैं, ज्यादा नहीं है, लॉन्ग वाले क्वेश्चन अभी बचे हैं, एक ये बचा है, दो दो दो, एक ये दो क्वेश्चन बचे हुए हैं, ये बढ़िया क्वेश्चन है, ये बहुत, ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ये वाला बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, इसको अभी डिटेल में डिस्कस करेंगे, पहले ये वाला कर लेते हैं। ये क्वेश्चन आसान है, इसको भी निपटा लेते हैं धीरे से। देखो क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में, कह रहा है एक वृत्त के परिगत, परिगत का मतलब समझते हो, परिगत का मतलब वृत्त के बाहर की ओर, बाहर की ओर मान लो, ठीक, बाहर की ओर मतलब इस वृत्त के बाहर, तो इस वृत्त के बाहर एक चतुर्भुज हमारे पास ए बी सी डी है, यही खींचा गया है। परिगत मतलब उसके बाहर, तो वृत्त के बाहर जो है हमारे पास एक चतुर्भुज खींचा गया है ए बी सी डी, दिख रहा है। तो सिद्ध करना है ए बी जो है, A B plus C D, C D, A D और बी सी के बराबर है, दोनों के योग के। क्या करना है, यहां पे भी वही पार्ट, ध्यान से देखो पहले फिगर को, अब जो दिखा रहे हैं, वृत्त के बाहर चार बिंदु स्थित हैं, कौन कौन से, एक ये बिंदु ए, ये बी, ये सी, ये डी, बाकी ये, ये देखो ये चार बिंदु हैं वो वृत्त पर स्पर्श बिंदु है, सीधी सी बात ये है। तो चार बिंदु कौन से, ए बी सी डी। तो ए बिंदु को पहले देखो जिसको हम बता रहे हैं, वृत्त अगर ये कुछ इस प्रकार से है तो ए बिंदु कहां पर है, यहां पर कुछ ए बिंदु है। तो इस ए बिंदु से अगर हम स्पर्श रेखाएं खींचें तो ये और ये दो स्पर्श रेखाएं खींची गई, वही खींची गई है, ए एस और ए पी।
तो वृत्त के बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाइयां बराबर होती है। मतलब हम कह सकते हैं कि ए एस जो है वो बराबर है ए पी के। ऐसे बी से हमारे पास स्पर्श रेखाएं खींची गई हैं, एक ये बी क्यू, एक ये बी पी, तो बी क्यू बराबर है बी पी के। ऐसे सी बिंदु से स्पर्श रेखा खींची गई है बी आर और बी क्यू, तो ये भी बी क्यू और बी आर बराबर होगी। ऐसे ही डी बिंदु से स्पर्श रेखाएं खींची गई हैं आर बी डी आर और डी एस, तो ये डी आर और डी एस भी बराबर होंगी। बस यही चार समीकरण बनेंगे, आंसर आ जाएगा। कैसे आएगा देखो, सिर्फ हमें पता है कि ये चार बिंदु बाह्य बिंदु हैं और बाह्य बिंदु से कोई हम स्पर्श रेखाएं खींचते हैं तो दो ही स्पर्श रेखाएं खींचते हैं, ये दो स्पर्श खींची हैं और दोनों की लंबाइयां बराबर होती हैं। तो यहां से लिखते हैं, क्या लिखते हैं कि ए बी सी डी वृत्त पर, वृत्त के बाह्य बिंदु है। सीधे ये लिखो पहले, A comma B comma C comma D वृत्त के, वृत्त के बाह्य बिंदु है। ठीक, बाह्य बिंदु है। इसके बाद मैं समीकरण बनाना स्टार्ट करता हूं। अतः लिखें एपी बराबर एएस, एपी बराबर एएस, ठीक, बीपी बराबर बीपी बराबर बीक्यू, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। सीक्यू बराबर सीआर, सीआर बराबर सीक्यू, कोई दिक्कत नहीं, ये देखो सीआर बराबर सीक्यू। ऐसे ही डीआर बराबर डीएस, तो डीआर बराबर डीएस। ये हमारे पास पहला समीकरण, ये दूसरा समीकरण, ये तीसरा और ये चौथा, चार समीकरण बन गए। कुछ ना करो, चारों को जोड़ दो और कुछ ना करो, तुम चारों को केवल जोड़ो। अभी समीकरण एक दो तीन चार को जोड़ने पर मैं लिखता हूं यहीं पे नीचे, ऊपर ही लिख दूं, जगह बन जाएगी। समीकरण एक दो तीन व चार को जोड़ने पर, जोड़ने पर देखो क्या प्राप्त होता है। जोड़ने पर हमें A P B P, A P B P, left hand side वाले सारे जोड़ रहे हैं पहले, ए पी बी पी और C R D R, C R D R, फिर आर एच एस वाले जोड़ो, A S D S, A S D S plus B Q C Q, B Q और सी क्यू। बस चारों को जोड़ दिया है, कुछ नहीं किया, ठीक। लेफ्ट हैंड साइड वाले चारों जोड़ के लिख दिए, राइट हैंड साइड वाले चारों जोड़ के लिख दिए, ठीक। अब एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, एपी प्लस बीपी बराबर हम लिख सकते हैं क्या? देखो ये एपी इन ब्रैकेट को मैंने एक ब्रैकेट लगा दिया इसमें अलग से, अब दोनों सबको अलग अलग से दिखे ताकि इस वजह से ब्रैकेट लगा रहे हैं। एपी और बीपी, देखो एपी और बीपी कहां पर है, ये एपी है और बीपी कहां है, ये बीपी है। तो एपी और बीपी मिलकर क्या बना रहे हैं, एबी बना रहे हैं। तो इसकी जगह हम एबी लिख सकते हैं, लिख दो एबी, एबी लिख दो, प्लस सीआर और डीआर, सीआर और डीआर कहां पे है सर, सीआर और डीआर मिलाकर क्या बना रहे हैं, सीडी, तो सीडी लिख दो, इसकी जगह मैंने लिख दिया सीडी बराबर एएस और डीएस, एएस और डीएस कहाँ है, एएस और डीएस, ये डीएस, एएस और डीएस मिलकर बना रहे हैं एडी, तो एडी लिख दो, ये हो गया एडी प्लस बीक्यू और सीक्यू, तो बीक्यू और सीक्यू कहाँ है, बी से क्यू और सी से क्यू मिलकर बनना है बीसी, क्योंकि दोनों को जोड़ेंगे तो बीसी तो बन जाएगा, तो दोनों को जोड़ दो बीसी हो जाएगा, ये दोनों मिलकर बना रहे हैं बीसी। हमें क्या प्रूफ करना है, यही तो प्रूफ करना है, आ गया, हमें लगा अभी और कुछ करना रह जाएगा। प्रूफ, ठीक, इसको बता देना बस, अच्छा नहीं लगता ये सब करना, रफ में करना, कॉपी पेंसिल से कर देना, ऐसे रहने देना ताकि लगे तो बच्चे ने एकदम मन में ही कर दिया, बड़ा इंटेलिजेंट बच्चा था। क्लियर कर लोगे ना, कोई समस्या तो नहीं। अच्छे क्वेश्चन मैं सारे क्वेश्चन करा दूंगा अच्छे, क्योंकि दो ही प्रश्नावली है, तो ये ना परेशान हो कि सर वृत्त चैप्टर बहुत छोटा था, वन शॉट बहुत बड़ा करा दिया आपने। मैं सारे रिवाइज करा दूंगा, हर टाइप का क्वेश्चन करा दूंगा ताकि आप कोई डाउट ना रहे। जो अच्छे क्वेश्चन इससे बनते हैं पीवाईक्यू सारे करा दूंगा, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर जो बच्चे बोलते हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कराओ सर, वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैं वन शॉट में क्वेश्चन कराता हूँ वो वही कराता हूँ जो इंपॉर्टेंट है, जो मतलब कहीं ना कहीं पूछे गए हैं या फिर आने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं, इस वजह से मैं वो क्वेश्चंस कराता हूँ। तो ये हमारे पास हो गया क्वेश्चन नंबर आठ, उसी में चल रहे हैं हम लोग अभी टेन पॉइंट टू वाली एक्सरसाइज में, काफी क्वेश्चन कर लिए टेन पॉइंट टू के, अभी और भी करेंगे, एक उदाहरण भी इसका लगाना है, वो भी बहुत अच्छा है। तो अब टेन पॉइंट टू का अगला क्वेश्चन करते हैं, आठवें के बाद हम लोग चलते हैं बारहवें नंबर के क्वेश्चन पे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से सुनोगे, बस board की तरफ देखना, मैं पूरा क्वेश्चन क्लियर कर दूंगा, थोड़ा बड़ा है, दो पेज तक तो जाएगा ही आराम से, तो ध्यान से सुनोगे, सारी चीजें फिगर के माध्यम से ही क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो बिल्कुल बस परेशान ना हो, board की तरफ देखो, अभी क्लियर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में देखो अगर, तो हमें क्या कह रहा है कि चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के परिगत एक त्रिभुज ए बी सी इस प्रकार खींचा गया है। चार सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त है, इसके परिगत, परिगत का मतलब बाहर की ओर, वृत्त के बाहर की ओर, बाहरी आवरण पे, तो इसकी बाहरी सीमा को यहां पर अगर देखो तो छूता हुआ एक वृत्त खींचा, ए, त्रिभुज खींचा गया है ए बी सी, और इस वृत्त की जो त्रिज्या है वो चार सेंटीमीटर की हमें क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। कह रहा है कि रेखाखंड बी डी डीसी, जिसमें स्पर्श बिंदु डी और बीसी विभाजित हैं, की लंबाइयां क्रमशः 8 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर है। ये 8 सेंटीमीटर है और ये 6 सेंटीमीटर है। ठीक, देखिए आकृति 10.14 ये हमारे पास है आकृति। भुजाएं ए बी और ए सी की लंबाई ज्ञात करनी है। भुजाएं ए बी और ए सी है कहां? तो ए बी और ए सी की लंबाई हमें क्वेश्चन में ज्ञात करनी है, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये। ठीक, ए बी और ए सी ज्ञात करेंगे। सबसे पहले फिगर पे आओ, इसको फिगर थोड़ा बड़ा करें क्या, तो अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, कोई नहीं, स्टार्ट करते हैं। अब इसमें क्या दे रखा है, सबसे पहली बात अगर समझो, कह रहा है 4 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक तो वृत्त है, तो ये त्रिज्या जो दी गई है वो 4 सेंटीमीटर की हमें गिवन है कि ये 4 सेंटीमीटर है। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब अगर हम यहां से ये भी, यहां पर भी वृत्त स्पर्श कर रहा है, तो हम इनको क्या करते हैं, इनको भी मिला लेते हैं। यहां से हम क्या करते हैं, इनको भी मिला लेते हैं। पहले जो फिगर समझ लो, फिगर से ही क्वेश्चन आधे से ज्यादा सॉल्व हो जाएगा। ये 4 सेंटीमीटर, ये भी 4 सेंटीमीटर होगी, ये भी 4 सेंटीमीटर होगी, और इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये भी 4 सेंटीमीटर होगी क्योंकि त्रिज्या है, और ये भी 4 सेंटीमीटर होगी, ये भी त्रिज्या है। ठीक, और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि हमें पता है कि केंद्र से जाने वाली जो त्रिज्या स्पर्श बिंदु पर मिलती है, ये स्पर्श बिंदु ई और एफ मान लें अगर, वो त्रिज्या पर क्या होती है, लंब होती है। मतलब कि ये भी एक प्रकार से क्या है, लंब है यहाँ पर, ये भी यहां से लंब है, ये भी यहां से लंब है, इधर बना दो कोई दिक्कत नहीं, ये भी लंब है, सब लंब है, और ये भी लंब है, ये सब आपस में क्या है, लंब है, ये हमें यहाँ पर पता है। इतना हमें 10.1 प्रमेय से ही पता है कि त्रिज्या से जो स्पर्श बिंदु पर हम लंब डालते हैं, मतलब ये त्रिज्या और स्पर्श बिंदु को मिलती हुई ये जो रेखा होती है, त्रिज्या जो होती है, ये हमारे पास स्पर्श रेखा पर लंब होती है, ये त्रिज्या। अगर हम क्या करें, इन बिंदुओं को और मिला दो, एक बात और समझो, इन बिंदुओं को और मिला रहे हैं, ये बिंदु जो दूसरे पेन से मिलाते हैं, इन बिंदुओं को ए से ओ को मिला देते हैं, सी से ओ को मिला देते हैं और ओ से बी को मिला देते हैं। ठीक, इन बिंदुओं को मिला देते हैं, क्योंकि ये क्या है, अगर वृत्त के सापेक्ष तुम देखो, इस वृत्त के सापेक्ष देखो तो ये ए एक बाहरी बिंदु है, एक सी एक बाहरी बिंदु है, एक बी एक बाहरी बिंदु है। मतलब कि अगर हमें पता है सी एक बाहरी बिंदु है, सी डी और सी ई दोनों स्पर्श रेखाओं की लंबाइयां बराबर होंगी, क्योंकि बाहरी बिंदु से किसी वृत्त पर जो दो स्पर्श रेखाएं हम खींचते हैं इनकी लंबाइयां बराबर होती हैं। तो सी डी अगर ये 6 सेंटीमीटर है तो ये भी कितनी होगी, 6 सेंटीमीटर होगी। ऐसे ही बी डी अगर ये 8 सेंटीमीटर है तो बी से एफ तक की जो लंबाई होगी वो भी कितनी होगी, 8 सेंटीमीटर होगी। इधर हमें नहीं पता, ए से ई और ए से एफ एक भी नहीं पता, तो इसको मान लेते हैं कि इसकी लंबाई जो है, इधर हम ये वाली लंबाई जो है ये हम मान लेते हैं एक्स है। ठीक, अगर ये एक्स है तो ये भी एक्स हो जाएगी।
क्योंकि ये लंबाइयां बराबर होंगी, क्योंकि ये हमारे पास क्या है, ए एफ और ए ई है जो वो स्पर्श बिंदु है, तो ये लंबाइयां बराबर होंगी। फिगर से हमने इतनी चीजें तो निकाल ली, हमें क्या निकालना है, हमें ये लंबाई ज्ञात करनी है, एसी निकालनी है और ए बी। अगर तुम एसी की बात करो, फिगर में देखो, मैं अभी देख लिख रहा हूं केवल, एसी बराबर देखो तो एसी किससे मिलकर बना है, एसी मिला है ए ई और ई सी से, ए ई प्लस ई सी से मिलकर बना है। ए ई हमारे पास क्या है, एक्स के बराबर है, ई सी कितनी है, छह, मतलब एक्स प्लस छह ज्ञात करना है ए सी के लिए। और ए बी के लिए क्या ज्ञात करना पड़ेगा, ए बी किससे मिलकर बना है, ए एफ से। अभी सिर्फ क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, अभी शुरू नहीं किया हमने हल, समझ में आ जाएगा हल, पहले क्वेश्चन समझ लो। ए एफ और एफ बी से मिलकर बना हुआ है, तो ए बी बराबर कितना आ जाएगा, ए एफ हमारे पास कितना है एक्स, एफ बी कितना है आठ, तो ये x प्लस सिक्स निकालना है और x प्लस आठ निकालना है। कुल मिला के हमें x की वैल्यू ज्ञात करनी है। अगर x आ गया तो उसमें छह जोड़ के हम AC निकाल लेंगे, x आ गया तो x में एट जोड़ के, आठ जोड़ के हम AB निकाल लेंगे। तो कुल मिला के हमें ये x की वैल्यू फाइंड करनी है, ये AE निकल आया या AF एक निकल आई, x की वैल्यू जैसे ही निकल आएगी हम तुरंत ये दोनों वैल्यू फाइंड कर लेंगे। अब इस क्वेश्चन में एक दिक्कत ये है कि कोण हमें नहीं पता है, सारी भुजाओं के बारे में जानकारी है, ये त्रिज्याएं दी गई वृत्त की, ये बाहरी वाला त्रिभुज दिया गया है, सबकी लंबाइयां पता है। तो यहां पर हम क्या उपयोग करेंगे, हम त्रिभुज के क्षेत्रफल का यूज करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये ए बी सी त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है, ये बड़ा वाला जो ए बी सी बड़ा वाला त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, अच्छा फिगर में एक चीज देखो कि अगर बड़े वाले त्रिभुज का तुम क्षेत्रफल देखो ए बी सी, बड़े वाले त्रिभुज के अंदर तीन छोटे छोटे त्रिभुज और है, कौन कौन से, देखो बी ओ सी, ये एक ये वाला नीचे वाला देखना, ये वाला पहला नंबर मैं डाल देता हूं, एक नंबर दूसरे पेन से डालता हूं ताकि कंफ्यूजन ना हो। ये मान लो ये मैंने एक नंबर डाल दिया, ये पहला त्रिभुज है बी ओ सी, ठीक, एक बी ओ सी मिल जाएगा। दूसरा देखो बी ओ ए, एक ये मिल जाएगा दूसरा नंबर का त्रिभुज, एक मिल जाएगा तुम्हें सी ओ ए तीसरा नंबर का त्रिभुज। तो एक दो तीन छोटे छोटे त्रिभुज हैं इस बड़े वाले त्रिभुज में। अगर हम बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर कर दें इन तीनों छोटे छोटे त्रिभुजों के क्षेत्रफलों के योग के बराबर, इन तीनों त्रिभुजों के क्षेत्रफल निकालें, इनका योग करें, बराबर कर दें, ये बड़े वाले त्रिभुज के क्षेत्रफल के बराबर कर दें, तो हम एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। पर क्षेत्रफल कैसे निकालोगे? बड़े वाले त्रिभुज का जब क्षेत्रफल तुम्हें निकालना है ए बी सी, तो तुम्हें सारी भुजाओं की लंबाइयां पता है, ये भी नीचे भी पता है, आधार मान लो ये नीचे वाली जो ऊंचाई है ये वाली भी हमें लंबाई पता है, ये वाली भी लंबाई पता है। अगर तीनों लंबाइयां तुम्हें पता है तो हम हीरोन का सूत्र यूज कर सकते हैं। हीरोन का सूत्र आप लोगों ने पढ़ रखा है नाइन्थ क्लास में, वही अभी डिस्कस कर लेंगे, उससे हम बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे, सबसे बड़ी बात, ठीक। बाकी इन तीनों का कैसे निकलेगा, इन तीनों का बहुत आसानी से निकल आएगा, क्योंकि ये हमें इसमें इन त्रिभुजों में देखो, सबसे पहले नंबर वाले में देखो बी सी ओ वाले में अगर देखो तो ये जो एक नंबर वाला त्रिभुज है इसमें हमें ऊंचाई पता है, ये चार सेंटीमीटर ऊंचाई ही तो है। अगर ऊंचाई पता है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल आसान हो जाता है, एक बट्टे दो आधार गुणे ऊंचाई, आधार भी पता ऊंचाई भी पता, ऐसे निकल आएगा। ऐसे दो में निकल आएगा आधार पता ऊंचाई पता, तीसरे में निकल आएगा आधार पता ऊंचाई पता, तो तीनों का निकल आएगा। तीनों छोटे वाले त्रिभुजों का क्षेत्रफल निकालना बहुत आसान हो जाएगा। और बड़े वाले का कैसे निकालेंगे? हिरोन के सूत्र से। बस दोनों को इक्वल कर देंगे, इन तीनों क्षेत्रफलों का योग करके बड़े वाले त्रिभुज के क्षेत्रफल के इक्वल कर देंगे, एक्स की वैल्यू आ जाएगी। बस यही करना है। क्वेश्चन में स्टेप्स एकदम नॉर्मल है, बस ये फिगर समझना इंपॉर्टेंट था कि कहां से हमें क्या किसको मिलाना है। ठीक, ये हम हटा देते हैं। ठीक, अब स्टार्ट करते हैं। फिगर इतना ही है हमारे पास। पहले क्या करते हैं, पहले बड़े वाले त्रिभुज का अगर तुम्हें क्षेत्रफल लिखना है, मैं लिख रहा हूं बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे लिखोगे, त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में अगर देखो तो हिरोन के सूत्र में हमें पहले एस निकालना पड़ता है। एस क्या होता है पता है ना, याद है ना, अर्ध परिमाप बोलते थे जिसे, क्या बोलते थे, अर्ध परिमाप बोलते थे, सेमी पेरीमीटर होता था। अर्ध परिमाप कैसे निकालते थे, अर्ध परिमाप निकल के आता था, तीनों भुजाओं का योग करते थे, A plus B plus C बटे का दो, याद है ना, नहीं याद है तो याद कर लो भाई फिर से। अर्ध परिमाप एस जो होता था, ये से एस को अर्ध परिमाप बोलते थे, सीधे हम एस बराबर लिख रहे हैं, वो एस बराबर क्या होता था, A plus B plus C बटे दो, तीनों भुजाओं का योग बटे में दो। तो तीनों भुजाओं का योग कैसे निकलेगा, ए मान लो तो आठ और छह चौदह, बी ए मान लो आठ और एक्स, आठ और प्लस एक्स, या भुजाएं मैं लिख दूं, ए बी मैं लिख देता हूं कि ए है कौन सी भुजा, मान लो ए हमने सी बी मान ली, ऐसे चलते हैं बी सी से चलते हैं इस क्रम में, बी सी मान ली, बी हमने ये मान ली ए सी, और फिर हमने मान ली ए बी, ठीक, और बटे में दो, तो एस बराबर हो जाएगा, बी सी कहां है, बी से सी, बी से सी कितनी हो जाएगी, आठ और छह चौदह, दोनों का जोड़ मिलकर होगी। ए सी हमारे पास कितनी हो जाएगी, ए सी छह और प्लस एक्स, छह और एक्स, ए बी कितनी हो जाएगी, आठ प्लस एक्स, आठ प्लस एक्स बटे में दो। ये तो समझ गए ना, क्योंकि देखो ए बी जो है हमारे पास ये यहां तक की आठ है, बी से एफ तक, एफ से ए तक एक्स है, तो आठ प्लस एक्स, ऐसे ही छह प्लस एक्स पूरी लंबाई निकाल लें, तो इनको जोड़ लिया। अब ये कितनी हो जाएगी, आठ छह चौदह और चौदह अट्ठाईस प्लस का टू एक्स और बटे में दो, दो ऊपर से कॉमन आ रहा है, कॉमन ले लो, दो ऊपर से कॉमन ले लो तो चौदह प्लस एक्स बटे में नीचे दो है, दो से दो कट गया, तो ये आ गई चौदह प्लस एक्स। ये हमारे पास क्या आ गया, परिमाप आ गया। ठीक, ये हमारे पास परिमाप निकल आया चौदह प्लस एक्स सेंटीमीटर में निकल आएगा परिमाप। ठीक, अर्ध परिमाप जिसे बोलते हैं, अर्ध परिमाप निकल आया, परिमाप तो नहीं, अर्ध परिमाप बोलेंगे तो अर्ध परिमाप निकल आया। अब हिरोन का सूत्र हम लोग जानते हैं, हिरोन का सूत्र क्या कहता है, हिरोन के सूत्र से हिरोन का सूत्र ये कहता है, अगर देखें ये कहता है S बराबर अंडर रूट के अंदर क्षेत्रफल चलता है ना, क्षेत्रफल निकालेंगे ना तो पहले लिख देते हैं, यही लिख देते हैं, त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल बराबर। हिरोन का सूत्र क्यों यूज करते थे? त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए। अंडर रूट के अंदर S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, यही कहता है। एस की वैल्यू तुमने निकाल ली है चौदह plus x. A B C कहाँ है? ये ए बी सी कहाँ है? ये ए है, ये बी है, ये सी है, ठीक। चौदह C x plus C plus six plus x, eight plus x हमारे पास सी है। रखो सभी की वैल्यू, त्रिभुज बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है, ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर अंडर रूट के अंदर आ जाएगा। एस हमारे पास क्या है? चौदह प्लस एक्स, तो रख दो चौदह प्लस एक्स, फिर चौदह प्लस एक्स माइनस का ए, ए हमारे पास कहाँ है? ये ए है, ए की वैल्यू बी सी के बराबर थी, बराबर है किसके? चौदह के, तो ए हमारे पास चौदह के बराबर है, माइनस का चौदह। फिर एस माइनस बी बढ़ा जाएगा, इसको हटा देते हैं। फिर एस माइनस बी, तो एस की वैल्यू क्या है? चौदह प्लस एक्स, एस की वैल्यू समझ रहे हो ना, यहां से रख रहे हैं चौदह प्लस एक्स। बी हमारे पास क्या है? बी ये हमारे पास है सिक्स प्लस एक्स के बराबर, तो ये चौदह प्लस एक्स माइनस लगेगा तो माइनस सिक्स हो जाएगा, माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक, क्योंकि प्लस का बी है हमारे पास छह प्लस एक्स, लेकिन फार्मूले में होता है minus B, minus A minus B, तो माइनस ए की वजह से माइनस चौदह, माइनस की वजह से माइनस सिक्स माइनस एक्स। ऐसे ही हमारे पास दूसरे तीसरे ब्रैकेट में क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा चौदह प्लस एक्स और फिर हमारे पास हो जाएगा माइनस का आठ माइनस का एक्स, क्योंकि सी की वैल्यू है आठ प्लस एक्स। क्या आ जाएगा? देखो यहाँ चौदह से चौदह कट गया, ये एक्स से एक्स कट गया, ये भी एक्स से एक्स कट गया। अब त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल हम लिख रहे हैं। क्वेश्चन आसान है, बस ध्यान से देखते रहो, थोड़ी सी कैलकुलेशन है, बाकी क्वेश्चन आप खुद से भी एक बार लगाओगे आ जाएगा। क्या कह रहा है यहाँ पर? ये बचा चौदह प्लस एक्स इधर ब्रैकेट में, इधर चौदह से चौदह कट गया, इधर एक्स बचा, इधर क्या बचा? चौदह से छह चले गए तो चौदह से छह चले गए तो बचा दूसरे ब्रैकेट में आठ छह चौदह, आठ बचा, इधर चौदह से आठ चले गए तो बचा छह, ठीक ठीक। त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर आ गया यहां से अंडर रूट के अंदर आठ छंग अड़तालीस, एक्स है एक्स भी लिख लो और चौदह प्लस एक्स लिख लो, ये आ गया हमारे पास, ठीक। क्षेत्रफल है तो सेंटीमीटर स्क्वायर में होगा, सेंटीमीटर स्क्वायर लिख दिया यहाँ पर, बस यही हमारे पास आ गया बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल। इतना यहाँ पे छोड़ दो।
अब छोटे वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा, क्योंकि उन्हीं के योग के हम बराबर करेंगे। उन तीनों त्रिभुजों के योग क्षेत्रफल जब निकाल लेंगे तो उनके योग के बराबर कर देंगे दोनों को। तो इनका क्षेत्रफल अब बड़े वाले का निकाल लिया है तो छोटे वाले का निकलेगा। पहले लेते हैं अलग अलग त्रिभुज, कौन कौन से, पहला नंबर, दूसरा, तीसरा, ओ सी बी का क्षेत्रफल, ठीक, यहां से हम ले लेते हैं, या इसको ऐसे लिख लेते हैं <coughs> सी ओ बी लिख लेते हैं, सबको ऐसे ही क्रम में ले लेंगे। फिर सी ओ बी का क्षेत्रफल लिखते हैं, त्रिभुज सी ओ बी का क्षेत्रफल, ठीक, त्रिभुज लिख लेते हैं, त्रिभुज सी ओ बी का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज सी ओ बी का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई से। इसमें नहीं लगाने की हीरोइन की सूत्र की जरूरत है, क्योंकि हमें इसमें क्या है, इसमें हमें ये ऊंचाई पता है ना, तो ऊंचाई पता होने से हमें आसान होता है क्षेत्रफल, हमारे पास फार्मूला डायरेक्ट होता है। यहां पर बड़े वाले त्रिभुज में हमें ऊंचाई नहीं पता थी, यहां पे हमें ऊंचाई नहीं पता थी, इनमें पता है तो ऊंचाई वाला लगा लेते हैं। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक बटे दो, आधार हमारे पास कितना हो जाएगा, छह और आठ, आठ छह चौदह, ऊंचाई हमारे पास कितनी हो जाएगी, जो ये त्रिज्या, हर जगह ऊंचाई वही रहेगी जो त्रिज्या, ये चार सेंटीमीटर त्रिज्या वहीं काम आ रही है, तो ये चार हो गई, दो दूना चार हो गई, तो यहां से हो गया चौदह दूना अट्ठाईस, ये आ गया अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक, ऐसे ही दूसरे का निकाल लो, अगला निकाल लें, अगला कौन सा है हमारे पास, अगला ले लेते हैं बी ओ डी, अरे बी ओ डी नहीं, कौन सा है ये, बी ओ ए, त्रिभुज बी ओ ए का क्षेत्रफल। तो बी ओ ए का क्षेत्रफल भी वही होगा, एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई। तो यहां से आ जाएगा एक बटे दो, आधार हमारे पास इस केस में क्या होगा, आठ प्लस एक्स, इस वाले त्रिभुज की बात हो रही है तो आठ प्लस एक्स पूरा हो जाएगा, तो ये हो गया आठ प्लस एक्स, और ऊंचाई हमारे पास कितनी है, फिर से चार है, तो ऊंचाई हमारे पास चार है, दो से दो दूना चार हो गया, ये आ गया आठ दूना सोलह प्लस का टू एक्स, सोलह प्लस टू एक्स आ गया, ये भी सेंटीमीटर स्क्वायर में आ जाएगा, क्षेत्रफल है। फिर अगला ले लेते हैं, अगला कौन सा हो जाएगा, यहां से ले लो ए ओ सी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए ओ सी का क्षेत्रफल, सेम फार्मूला चलेगा, एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई। तो यहां से आ जाएगा एक बटे दो, यहां पर आधार क्या है, छह प्लस एक्स, तो जोड़ दो छह प्लस एक्स, ऊंचाई हमारे पास फिर से चार है, यहां से कट गया दो दूना चार, दो छंग बारह और प्लस का टू एक्स, ये आ गया, ये भी सेंटीमीटर स्क्वायर। हमने बड़े वाले त्रिभुज का भी क्षेत्रफल निकाला, उसके लिए हेरोन सूत्र यूज किया, यस पहले निकाल लिया, फिर यस से हमने फार्मूले से यूज कर लिया। छोटे वाले दो तीनों त्रिभुजों का क्षेत्रफल हमने निकाल लिया। अब हमें पता है कि ये बड़ा वाला जो ये त्रिभुज है, ये तीनों छोटे छोटे त्रिभुजों से मिलकर बना है, तो बड़े वाले त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा वो तीनों छोटे छोटे वाले त्रिभुजों के क्षेत्रफल के योग के बराबर होगा। बस वही इंपॉर्टेंट फार्मूला है, उसी को हम लिख लेते हैं। हमें पता है, यहां से लिखते हैं त्रिभुज ए बी सी का जो क्षेत्रफल होगा वो बराबर होगा त्रिभुज, छोटे छोटे त्रिभुज जो हमारे पास, एक सी ओ बी का क्षेत्रफल, त्रिभुज सी ओ बी का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज दूसरा वाला बी ओ ए का क्षेत्रफल, बी ओ ए का क्षेत्रफल प्लस का फिर तीसरा वाला ए ओ सी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए ओ सी का क्षेत्रफल। बस अब तीनों के मान रख दो, मान आ जाएगा आपके पास। कहाँ चला गया ये, बड़ा टेढ़ी सी लाइन हो गई, फिर से लिख देते हैं, बड़ा टेढ़ा सा लग रहा है मुझे। त्रिभुज ए बी सी का जो क्षेत्रफल होगा वो बराबर होगा त्रिभुज सी ओ बी के क्षेत्रफल के, वो बराबर होगा अगला कौन सा है, बी ओ ए का क्षेत्रफल, बी ओ ए का क्षेत्रफल प्लस बराबर होगा हमारे पास ए ओ सी का क्षेत्रफल, ए ओ सी का क्षेत्रफल। तीनों के योग बराबर कर देते हैं, ठीक है। ए बी सी का क्षेत्रफल जो लिखा है वो लिखो, अंडर रूट, फिर से हम हल करते हैं, फार्मूले लगा लिया है, अड़तालीस एक्स और ब्रैकेट में हमारे पास है चौदह प्लस एक्स बराबर है सी ओ बी का क्षेत्रफल कितना आया था अट्ठाईस प्लस बी ओ ए का क्षेत्रफल कितना आया था सोलह प्लस एक्स, सोलह प्लस टू एक्स, ए ओ सी का बारह प्लस टू एक्स। इसको ऐसा रहने दो, उधर वाला पहले सॉल्व करते हैं फिर देखते हैं। अड़तालीस एक्स चौदह प्लस एक्स, ये हो गए अट्ठाईस, सोलह और बारह, सोलह और बारह हो गया अट्ठाईस और फिर से अट्ठाईस मतलब कि छप्पन, ये आ गया फोर एक्स। यहां से अट्ठाईस एक्स चौदह प्लस एक्स, चार कॉमन आ रहा है ले लो, चार एकम चार, चार चौको सोलह प्लस का एक्स, दोनों पक्षों का वर्ग कर दो, लिख दो दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, रूट हटाना पड़ेगा, कोई ऑप्शन है नहीं, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, पक्षों का वर्ग करने पर आंसर आ गया है। बस वर्ग करोगे ये रूट हट जाएगा, अड़तालीस एक्स और ये हो गया चौदह प्लस एक्स, चौदह प्लस एक्स, इसका वर्ग हो जाएगा चार चौको सोलह, ये हो जाएगा चौदह प्लस एक्स का होल स्क्वायर, ठीक, इसका होल स्क्वायर चार चौको सोलह। अब एक स्क्वायर से एक तो ये चौदह प्लस एक्स कट जाएगा, सोलह एकम सोलह, सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा, तो यहाँ बचा केवल थ्री एक्स, इधर क्या बचा चौदह प्लस एक्स, एक्स को इधर ले लो, three x minus x equal to चौदह, तो टू एक्स बराबर चौदह और यहाँ से आ गया एक्स बराबर सात, सात दूना चौदह, एक्स की वैल्यू सात आ गई। बस एक्स की वैल्यू आ गई, सारे काम हो गए अपने। अपने को क्या निकालना था, जो हमने पहले लिखा था, क्या निकालना है, भुजाएं ए बी और ए सी निकालो। ए बी भुजा लिखते हैं, भुजा ए बी, तो भुजा ए बी हमारे पास कहाँ है, भुजा ए बी ये है आठ प्लस एक्स है, तो ए बी भुजा है आठ प्लस एक्स, मतलब कि हो जाएगा आठ प्लस सात बराबर आ जाएगा पंद्रह सेंटीमीटर के, तो ये आ गई पंद्रह सेंटीमीटर। और भुजा ए सी जो होगी वो हमारे पास है, ए सी तो निकाल ली है छः प्लस एक्स, तो ये आ गई छः प्लस एक्स, तो ये आ गई छः प्लस सात बराबर तेरह सेंटीमीटर। यही आंसर हो जाएंगे, यही आपके आंसर है। क्वेश्चन अच्छा था, बढ़िया क्वेश्चन था, लॉन्ग क्वेश्चन था, देखो तीन पेज में निकल गया, मतलब ये कोई पेज में तो क्वेश्चन ही था, बाकी मतलब दो पेज का तो है ही क्वेश्चन। तो अच्छा क्वेश्चन है, लॉन्ग में पूछा जाएगा जब भी ये पूछा जाएगा क्वेश्चन, और बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैंने लिया हुआ है। देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, इसमें मैं सबसे बड़ी पहली लाइन जो दी थी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन दी थी कि चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त है। इसकी वजह से हम सारी जगह हम ये स्पर्श बिंदु जब मिलाए तो हमें पता चला कि सारी ये चार सेंटीमीटर होंगी और ये एक तो लंब होंगी, ये सारे लंब होंगी, इस वजह से ये सारे त्रिभुज हमारे पास क्या होंगे, ऊंचाई में कन्वर्ट, क्योंकि लंबवत दूरी को ही ऊंचाई में लेंगे, तो ये लंबवत दूरी हमने ऊंचाई में ले ली, ये दूरी, ये दूरी, ये दूरी ऊंचाई लेके हमने तीनों छोटे छोटे वाले त्रिभुजों के क्षेत्रफल निकाल लिए। आधार हमें इनके पता तो हो गए थे, तो आधार हमें पता हो जाएंगे क्योंकि ये बिंदु बाहरी बिंदु है सी बी ए, तो यहां से यहां तक की लंबाई बराबर है, यहां से यहां तक की लंबाई के बराबर है, यहां से ये लंबाइयां बराबर है। ये आठ है तो ये भी आठ होगी, ये छह है तो ये भी छह होगी, ये एक्स है तो ये भी एक्स। हमने ये मानी थी कि माना यहाँ पे लिख देना चाहिए था, हम ऊपर लिख, यहाँ पे साइड पे पहले लिख देना चाहिए था कि यहाँ पहले सबसे पहले लिख दे कि माना जो ए ई है बराबर है ए एफ के, और इसको हमने माना एक्स के बराबर। ठीक, ये बात और लिख देनी चाहिए स्टार्टिंग में पहली लाइन में, क्योंकि हमने इसको एक्स माना है और उसी एक्स को हमने बाद में निकाला, ये एक्स है फिर एक्स है। फिर इसके अलावा हमने एस पहले निकाला, सेमी पेरीमीटर निकाला, अर्ध परिमाप निकाला, और उससे हमारे पास क्या हुआ, उससे हमने हिरोन का सूत्र लगा के ये बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लिया। बस फार्मूले में वैल्यू रखो। फिर तीनों छोटे छोटे वाले त्रिभुजों का फिर क्षेत्रफल निकाल लिया, पहला दूसरा तीसरे का, और इन तीनों का योग इसके बराबर होगा, वो बराबर कर दिया। ये बात ये इंपॉर्टेंट हो गई लाइन, बस ये लाइन इंपॉर्टेंट लिख के हमने पूरे क्वेश्चन में ऐसे रख दिया, एक्स की वैल्यू आ जाएगी, सॉल्व कर लो, एक्स का मान निकल आएगा। क्लियर है सभी को? तो ये बनेगा लॉन्ग में जब भी बनेगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं एक बार फिर से बोलता हूँ, लॉन्ग में क्वेश्चन बनने के बहुत चांसेस रहते हैं। अभी एक दो बड़े ही क्वेश्चन है, जैसे ये वाला अगला क्वेश्चन जो है, ये वाला, ये भी थोड़ा बड़ा ही क्वेश्चन है, तेरहवां नंबर है, करते हैं इसको। क्या कह रहा है, कह रहा है सिद्ध कीजिए कि वृत्त के परिगत बने चतुर्भुज की आमने सामने की भुजाएं केंद्र पर संपूरक कोण अंतरित करती है। कह रहा है हमारे पास एक वृत्त के परिगत एक चतुर्भुज है, एक वृत्त के परिगत हमने एक चतुर्भुज बना लिया, एक वृत्त लिया और इसके चारों ओर एक चतुर्भुज हमने बना लिया, ठीक। और इसके आमने सामने की भुजाएं जो केंद्र पर कोण बनाएंगी वो संपूरक कोण होगा। पहले संपूरक कोण क्या होता है, जो 180 डिग्री का कोण होता है, ये तो बात हमें पता है ना कि संपूरक कोण हम 180 डिग्री का बोलते हैं।
कि संपूरक कोण जो होता है 180 डिग्री के कोण को ही हम संपूरक कोण बोलते हैं। ठीक, जब दो कोणों का योग 180 डिग्री के बराबर होता है तो उन्हें हम संपूरक कोण बोलते हैं। पहले क्वेश्चन समझो क्या कह रहा है। हमें क्वेश्चन में क्या क्या दिया है, अगर हम बात समझे, हमें क्या क्या दिया है। हमें दिया है सिद्ध कीजिए कि वृत्त के परिगत, मान तो एक वृत्त दिया है, पहले हम लिखते हैं दिया है। मान लेते हैं कि हमारे पास एक ओ केंद्र वाला वृत्त दिया है, इसका जो केंद्र है हमने ओ मान लिया कि ओ केंद्र वाला एक वृत्त हमें दिया है। हमें और क्या दिया, उसके परिगत एक हमें चतुर्भुज दिया है। तो दिया है ओ केंद्र वाले, ओ केंद्र वाले वृत्त के परिगत एक चतुर्भुज ए बी सी डी। ठीक, ये हमें दिया है। हमें क्या दिया है, ओ ओ केंद्र वाले वृत्त के परिगत एक चतुर्भुज ए बी सी डी है, ये हमें इतना दिया है। इतना तो क्वेश्चन में गिवन है। अब हमें सिद्ध क्या करना है, हमें सिद्ध ये करना है, सिद्ध करना यहाँ इंपॉर्टेंट है कि सिद्ध क्या करना है। सिद्ध करने के लिए पहले क्वेश्चन पे चलते हैं, फिगर पे देखो समझो। अगर हमें यहां पर देखो फिगर पे आओ, ये ओ केंद्र है तो हम क्या करें, अगर यहां से हमारे पास सारी स्पर्श बिंदु है, ये सारे स्पर्श बिंदु है कौन से, पी क्यू आर एस, ये सारे स्पर्श बिंदु हैं, इनको मिला दें। अगर इसको ऐसे मिलाया, इसको ऐसे मिलाया, इसको ऐसे मिलाया, इसको ऐसे मिलाया, ये सारे स्पर्श बिंदु हैं। एक बात तो ये हमें पता है, और एक बात ये भी पता है, अगर इनको हम मिला दें इन कोणों को, इसको ऐसे, इसको ऐसे, सारी बाहरी बिंदुओं को भी केंद्र से हमने मिला दिया। इतना काम पहले कर लिया हमने, स्पर्श बिंदुओं को मिला लिया क्योंकि कहीं ना कहीं वो काम आने वाले हैं, और हमने बाहरी बिंदुओं को मिला लिया सिर्फ केंद्र से, केंद्र ओ से हमने ये सारी बातें मिलाई हैं केवल। अभी कह रहा था कि ये सिद्ध करो कि आमने सामने वाली भुजाएं केंद्र पर संपूर्ण कोण बन, बनाती हैं। आमने सामने की भुजाओं का मतलब क्या है, आमने सामने की भुजाओं का मतलब यह है, जैसे ये वाली भुजा और ये वाली भुजा, ये वाली भुजा और ये वाली, ये वाली आमने सामने है, ये वाली आमने सामने है। तो केंद्र पर जो आमने सामने वाली भुजाएं, जैसे ये वाली भुजा और ये वाली, तो ये वाली भुजा ऐसा कोण बना रही, ये वाला कोण जो है, ये देखो ये वाला कोण कौन सा, डी ओ सी, ये वाला कोण, ये कहा इस वाले भुजा के साथ कोण जो बनना है वो डी ओ सी है, और इसके सामने वाली भुजा के साथ जो कोण बनना है वो ए ओ बी है, ये ए ओ बी, ये वाला कोण। कह रहा है इन दोनों कोणों का योग कितना है, 180 डिग्री है। ये हमें सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है कि डी ओ सी कोण डी ओ सी प्लस कौन सा, ए ओ बी, कोण ए ओ बी बराबर है 180 डिग्री की। यही तो सिद्ध करना है कि आमने और सामने वाली जो भुजाएं हैं ये केंद्र पर जब कोण बनाती हैं, ये और ये, ये कितने का बनाती हैं, संपूरक कोण 180 डिग्री बनाती हैं। सेम ऐसे ये सिद्ध करना है कि ये वाली जो भुजा है ये आमने सामने की भुजाएं हैं, तो डी ओ ए या ए ओ डी बोलो, ये कोण और ये कोण बराबर है, कौन सा, ये बी ओ सी। तो यहां से दूसरा हमें क्या सिद्ध करना है, दो चीजें सिद्ध करनी है। एक हमें यह सिद्ध करना है कि यहां से हमारे पास ए ओ डी, इसको सी ओ डी लिखना चाहिए था क्रम से अगर लिखे, चलो कोई दिक्कत नहीं, ए ओ डी प्लस हमारे पास क्या है, ए ओ डी और फिर हमारे पास बी ओ सी, कोण बी ओ सी, ये मिलकर 180 डिग्री बना रहे हैं। ये हमें यहां पर सिद्ध करना है। सबसे पहली बात इतना क्वेश्चन में देखो कि सिद्ध करना बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि यही नहीं समझ में आ रहा कि कहां पर कोण बनना है। क्या मतलब है कि चतुर्भुज के आमने सामने की भुजाएं केंद्र पर समकोणक कोण अंतरित करती हैं। तो चतुर्भुज के आमने सामने की भुजाएं कौन सी हैं सर, डीसी वाली समांतर हमारे पास भुजा दिख रही है कि डीसी सम, हमारे पास समांतर नहीं, डीसी वाले के हमारे पास सामने वाली भुजा कौन सी है, ए बी है, बराबर नहीं है, मतलब कि अभी हमसे इस वजह दिख रहे हैं कि ये क्या है, आमने सामने की भुजाएं। और हमारे पास एडी जो है वो हमारे पास किसके समान, किसके सामने की भुजा है, बीसी के, ठीक। तो डीसी एबी के है और एडी बीसी के है। तो डीसी और एबी जो सम, हमारे पास केंद्र पर जो कोण बना रही है, ये केंद्र पर कोण बना और ये केंद्र पर कोण बना, ये बराबर है, और ये जो केंद्र पर कोण बना रही है ये हमारे पास बराबर है। ये बात यहां पर हमें सिद्ध करनी है, इसी की हमें चर्चा करनी है। वो बात अगर हम हटा दें यहां से, इनको हम हटा दें, अच्छा यहां से, ठीक ठीक। अब एक बार हम फिगर फिर से देखो बना रहे हैं तो थोड़ा स्पष्ट दिखे, ताकि ये बड़ा हो सकता है फिगर, नहीं हो सकता, चलो कोई नहीं। देखो मैं एक बार फिर से वही काम करता हूं। मैंने क्या किया, यहां पर ओ केंद्र लिया, इनको ऐसे मिलाया सारे स्पर्श बिंदुओं को, और इनको भी मिला दिया, ठीक। ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी यहां पर लगनी है। प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट ये लगनी है कि अगर आप एक बात समझो कि हमारे पास जो ये ए बी सी डी है, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास स्पर्श बिंदु है, ए बाहरी बिंदु है, वृत्त के बाहरी बिंदु है, ए बी सी डी बाहरी बिंदु है। तो बाहरी बिंदु से जो ये लंबाइयां होगी, हमें पता है कि ये ए पी और ए एस बराबर होगा, बी पी और बी क्यू बराबर होगा, सी क्यू और सी आर बराबर होगा, डी आर और डी एस बराबर होगा।
इसके अलावा क्या होता है, इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट बात करें, अगर कोई वृत्त है, ये हमारे पास कोई बाहरी बिंदु है, इसको ऐसे करके स्पर्श कर रहा है, ये केंद्र से भी अगर हम इसको मिला दें, ये हमारे पास केंद्र है और ये हमारे पास क्या थे, स्पर्श बिंदु हो गए, ठीक। तो अगर हम यहां पर, हमें पता है कि ये हमारे पास क्या है, ये बाहरी बिंदु से ये स्पर्श रेखाएं हैं, तो ये हमारे पास ये जो कोण होते हैं, ये कोण और ये कोण बराबर होता है, ठीक, और ये कोण और ये कोण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ये कोण इस कोण के बराबर होता है, ये कोण इस कोण के बराबर होता है। ये प्रॉपर्टी भी हमें पता होनी चाहिए कि जब भी बाहरी बिंदु से जब स्पर्श रेखाओं की लंबाइयां ये बराबर होती हैं, ये स्पर्श करते हैं, तो ये कोण भी बराबर होते हैं। साथ साथ ये लंबाई के अलावा ये कोण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं, कि ये कोण ये कोण के बराबर होगा, ये कोण ये कोण के बराबर होगा। तो अगर सी में आप देखो तो सी में क्या होगा, ये कोण जो होगा वो इस कोण के बराबर होगा। देखो सी बिंदु से हमने क्या किया, ये स्पर्श रेखाएं खींची, केंद्र पर हमने मिलाया, ये केंद्र से हमने मिला दिया, तो ये वाला जो कोण होगा, ये वाला जो कोण होगा, ध्यान से देखना, ये वाला जो कोण होगा वो इस कोण के बराबर होगा। ऐसे इस वाले में आ जाओ, इस बी बिंदु के सापेक्ष ये वाला कोण ये वाले कोण के बराबर होगा, इस वाले में आ जाओ तो ये कोण ये कोण के बराबर होगा, ये कोण ये कोण के बराबर होगा। इन कोणों के कुछ नाम दे दिए जाए तो बहुत सही रहेगा, सरल हो जाएगा क्वेश्चन। अगर हम अलग अलग नाम लिखें कि सी ओ क्यू फिर सी ओ आर तो बहुत ज्यादा हो जाएगा। इनको नाम दे दे, नामकरण करते हैं इनका। मान लो ये हमारे पास कोण नंबर एक है, नाम दे दो, इसको एक दे दिया, इसको दो, ये तीन, छोटे छोटे जो कोण है ये चार, फिर हमारे पास ये पांच, छह, सात, आठ, ठीक। ये मैंने कोणों के क्या किए, अंदर अंतरित कोण, अंत केंद्र पर जो कोण बनना है इनको अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड कर दिए। अब देखो, चलो क्वेश्चन, अब प्रश्नानुसार अब चलो, अगर अब मैं उत्पत्ति की तरफ चलना क्योंकि सिद्ध करना है, अब मैं उपपत्ति की तरफ चल रहा हूं। उपपत्ति में हमें पता है कि कोण एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, चारों कोणों का अगर ये आठों कोण मिला दिए जाए तो वृत्त के केंद्र पर जो ये बना पूरा कोण है ये 360 डिग्री का होगा, क्योंकि पूरा गोला बन गया तो 360 डिग्री का बनेगा। तो कोण एक प्लस कोण दो, कोण तीन, कोण चार, कोण पांच, कोण छह, कोण सात और कोण आठ बराबर कितना हो जाएगा, 360 डिग्री के। ठीक, ये कोण कितने के बराबर हो जाएंगे, 360 डिग्री के बराबर हो जाएंगे। सात प्लस कोण आठ बराबर हो जाएगा 360 डिग्री के। अगर ये 360 डिग्री के बराबर है तो सबसे इंपॉर्टेंट बात आप ये समझो, हमें किसको किसको प्रूफ करना है, हमें प्रूफ करना है डीओसी और एओबी को। डीओसी मतलब कोण एक और दो और ए और बी, एओबी कहां है, एओबी मतलब पांच और छह, एक और दो और पांच और छह मिलकर क्या होना चाहिए, 180। तो एक और दो को यहां से अगर हम देखें तो एक और दो और पांच और छह को मिलकर हमें 180 सिद्ध करना है। और हमने अभी वो प्रॉपर्टी बताई कि ये कोण जो होगा, कोण दो जो होगा वो कोण तीन के बराबर होगा। क्यों? क्योंकि वृत्त का ये बाहरी बिंदु है और ये स्पर्श बिंदु से जब ये केंद्र पर जो ये कोण बनाते हैं ये दोनों कोण बराबर होंगे। ऐसे बी के सापेक्ष कोण चार और कोण पांच बराबर होंगे। यहां पे मैं लिख देता हूं कि कोण दो जो होगा वो कोण तीन के बराबर होगा, इसको समीकरण एक दे दो। ऐसे ही कोण चार कोण पांच के बराबर होगा, कोण चार जो होगा वो कोण पांच के बराबर होगा, इसको समीकरण दो दे देते हैं। चार पांच के बराबर होगा, छह सात के बराबर होगा, कोण छह जो होगा वो कोण सात के बराबर होगा, इसका समीकरण तीन दे देते हैं। और कोण सात हमारे, कोण आठ जो होगा वो कोण एक के बराबर होगा, कोण आठ जो है वो कोण एक के बराबर होगा, इसको समीकरण चार दे देते हैं। ठीक, अब हमें क्या करनी है, हमें यहां पता है कि एक और दो और पांच और छह मिलकर हमें 180 सिद्ध करना है, तो एक और दो को छोड़ दो, बाकी तीन और चार की जगह यहां से वैल्यू रख दो, पांच और छह को छोड़ दो, सात और आठ की जगह यहां से समीकरण चार से वैल्यू रख दो। देखो कैसे, बात समझो, एक और दो की जगह मैंने कुछ नहीं लिखा, तीन की जगह क्या लिख सकते हो, कोण तीन जो है हमारे पास कोण दो के बराबर है तो इसकी जगह कोण दो लिख सकते हैं। कोण चार की जगह क्या लिख सकते हो, कोण चार कोण पांच के बराबर है तो कोण पांच लिख सकते हो। ठीक, कोण पांच को बिल्कुल नहीं छेड़ना, कोण छह को नहीं छेड़ा, कोण सात की जगह हम कोण छह लिख सकते हैं और कोण आठ की जगह हम कोण एक लिख सकते हैं, बराबर कितना आ गया 360 डिग्री। ठीक, यहां तक कोई समस्या तो नहीं। कोण एक और कोण एक मिलके दो कोण एक हो गए, कोण दो कोण दो, दो कोण दो हो गए, ठीक, प्लस पांच और पांच मिलके दो कोण पांच हो गए, छह और छह मिलके दो कोण छह हो गए, बराबर आ गया 360 डिग्री। इन पूरे से दो कॉमन ले लेते हैं, दो कॉमन लिया तो बचा क्या अंदर, कोण एक प्लस कोण दो कोण पांच और कोण छह बराबर आ गया 360 डिग्री के। तो यहां से आ गया कोण एक प्लस कोण दो प्लस कोण पांच कोण छह बराबर दो को इधर भेज दो तो 180 डिग्री। ठीक, इस दो का इधर भाग हो गया तो 180 डिग्री आ गया। एक और दो कोण कौन है, कोण एक और दो, ये है डी ओ आर और हमारे पास क्या है R O C, D O R, या फिर कोण एक और दो पूरा लो ना, कोण एक और दो मिलकर क्या बन रहा है डी ओ सी बन रहा है, तो इसकी जगह सीधे लिख दो डी ओ सी प्लस, देखो कोण ए कौन सा था डी ओ सी, और पांच और छह है ना, पांच और छह मिलकर क्या बन रहा है, देखो ए ओ बी, कोण ए ओ बी मिलकर पांच और छह है, तो कोण ए ओ बी, कोण ए ओ बी बराबर आ जाएगा 180 डिग्री के। तो यही तो सिद्ध करना पहला समीकरण, ये देखो डी ओ सी और ए ओ बी बराबर 180 डिग्री, यही सिद्ध करना है, ये यहां से प्रूव हो गया। इसी प्रकार हम अगर फिर से समीकरण बनाएं और समीकरण में अब हमें कौन से कोण रखने होंगे, केवल तीन और चार और आठ और सात, बाकी सभी की जगह वैल्यू रख दो तो आपको ये दूसरा वाला सिद्ध हो जाएगा। इसी प्रकार यहाँ पे नीचे लिख दो, कोई दिक्कत नहीं पूरा सिद्ध करने की, आपने एक पूरा उसी पैटर्न पे सिद्ध किया है। इसी प्रकार ए ओ डी जो होगा और कोण बी ओ सी जो होगा वो बराबर होगा 180 डिग्री के। मैं इस क्वेश्चन को एक बार फिर से रिपीट करूंगा क्योंकि अच्छा क्वेश्चन है और थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी लग रहा है। देखो मैं फिर से एक बार इस क्वेश्चन को रिपीट करूंगा, एक बार ध्यान से समझो। क्वेश्चन ज्यादा बड़ा नहीं था, देखो क्वेश्चन थोड़ी देर में हो गया, लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था, मानता हूं। क्वेश्चन में हमें क्या कह रहा था और क्या सिद्ध करना था वो समझ लेते हैं एक बार फिर से। कह रहा था कि सिद्ध कीजिए एक वृत्त के परिगत एक चतुर्भुज है। एक वृत्त के परिगत एक हमारे पास चतुर्भुज था, ने ले लिया, कोई दिक्कत नहीं। परिगत मतलब बाहर की ओर। फिगर में हमने क्या क्या किया, हमने सिर्फ कौन केंद्र इसका ओ जो दिया गया था उसको हमने क्या किया, पहले सारे स्पर्श बिंदुओं से मिलाया, पी से मिलाया, क्यू से मिलाया, आर से, एस से मिलाया, और फिर सारे बाहरी बिंदुओं से मिलाया जो चतुर्भुज के शीर्ष थे उनसे मिला दिया। इतना हमने किया है। हमें यह दिया गया था, सिद्ध क्या करना था कि सामने वाली भुजाएं जो ये भुजा और ये भुजा जो केंद्र पर कोण अंतरित करती है, तो ये भुजा कौन सा कोण अंतरित करती है, डीओसी, इसके साथ जो कोण बनेगा वो डीओसी बनेगा। ये वाली भुजा कौन सा करती है, एओबी, इन दोनों का योग 180 होना चाहिए। ऐसे ये वाली और ये वाली भुजा, तो डीओए या एओडी और बीओसी, डी एओडी और बीओसी मिलकर भी 180 डिग्री होना चाहिए। तो हमने क्या किया, ये हमने देखा कि ये आठ छोटे छोटे कोण बन रहे हैं। अगर हम चाहते तो ये 1 2 3 4 5 6 7 8 लिखने की जरूरत नहीं है, आप चाहो तो ये भी लिख सकते थे कि ओ यहां से लिखते डी ओ आर और फिर आर ओ सी, फिर सबको अलग अलग नाम देना पड़ता तो बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता। ये छोटा कोण अलग, फिर ये कोण अलग, ये कोण अलग, ये कोण, सबको कोण को अलग अलग नाम देना पड़ता। तो इसको अच्छा नाम था कि 1 2 3 4 5 6, इसकी जगह कुछ भी लिख सकते हो तुम, कोई A B C D, alpha beta gamma, theta one theta two, ठीक कुछ भी लिख सकते हो। मैंने यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7 8 ले लिया और चारों ये आठों कोणों का योग 360 डिग्री होगा, क्योंकि पता है कि ये पूरा वृत्त है तो 360 डिग्री होगा। अब 360 डिग्री होगा तो हमने क्या किया, हमने क्यों कोण 1 2 को छोड़ा, 3 और 4 की जगह क्यों मान रखा या 7 और 8 की जगह मान क्यों रखा, क्योंकि आप देखो हमें क्या निकालना है, डीओसी और एओबी बराबर 180 डिग्री। तो डीओसी कहां से मिल रहा है, डीओसी 1 और 2 हमें रखना ही पड़ेगा, एओबी एओबी 5 और 6, 5 और 6 से मिलकर बनाया ना एओबी, तो 1 2 भी रखना पड़ेगा और 5 और 6 रखना पड़ेगा। बाकी 3 4 7 8 सभी की जगह हमने ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करी। ये वैल्यू कहां से आई, क्योंकि हमें पता है कि ये अगर स्पर्श बिंदु है तो यहां से ये जो कोण 1 होगा ये 8 के बराबर होगा। ये स्पर्श यहां से अगर बाहरी बिंदु है, यहां से हमने ये स्पर्श बिंदु से स्पर्श रेखाएं जो खींची हैं, ये लंबाइयां अगर बराबर होती हैं तो ये कोण भी अंदर ये केंद्र पर जो बनते हैं, इसको अगर हम केंद्र से मिला दें तो 2 और 3 बराबर होते हैं, 4 और 5 बराबर होता है, यहां से अगर देखो 6 और 7 बराबर होगा, 8 और 1 बराबर होगा। बस वहीं से हमने ये बराबर किया, वैल्यू रख दी सभी की। तो यहां से हमने क्या किया, देखा 2 कॉमन आ रहा है, 2 कॉमन लिया और हमने भेज दिया इस साइड, आंसर आ गया। ठीक है, समझ में आ गई बात सभी को। तो इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, एक बार फिर से लगाना इन क्वेश्चंस को, पूरे क्वेश्चंस क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, एक क्वेश्चन और बचा है वो और कर लेते हैं, फिर अपना वन शॉट ये कंप्लीट हो जाएगा। थोड़ा लेंदी हो गया वन शॉट ये, थोड़ा सा टाइम और दो, बस 10 मिनट और लगेगा, क्वेश्चन अपना पूरा वन शॉट खत्म हो जाएगा।
मैं स्टार्ट कर रहा हूं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन एक उदाहरण का क्वेश्चन है, एक और उदाहरण दिया, उदाहरण में भी अच्छा क्वेश्चन दिया गया है। ये ये उदाहरण का क्वेश्चन जो दिया गया है वो क्या कह रहा है कि केंद्र ओ वाले वृत्त पर बा बिंदु टी से दो स्पर्श रेखाएं, क्या कह रहा है ये फिगर देखो, पहले फिगर मैं इसका बनाता हूं इससे पढ़ के। क्या कह रहा है, एक ओ केंद्र वाला वृत्त है, एक ओ केंद्र वाला हमने वृत्त बनाया, ठीक, के बा बिंदु टी से, कोई बाहरी बिंदु टी है, ठीक, से दो स्पर्श रेखाएं, दो स्पर्श रेखाएं खींची टीपी और टीक्यू, ये टीपी और टीक्यू दो स्पर्श रेखाएं खींची। सिद्ध कीजिए कि पी टी क्यू कहां पे है, P T Q, P T Q ये कोण, ठीक, ओ पी क्यू, ओ हमारे पास केंद्र था इसका, ठीक, O P Q, O P Q मतलब ये ओ पी और क्यू, कह रहा है ये कोण जो है वो दोगुने के बराबर है ओ पी क्यू के, ये ओ पी क्यू कोण है, तो ये कोण जो है पी, कौन सा, P T Q, P T Q जो है वो दोगुने के बराबर है ओ पी क्यू, ये इसके दोगुने के बराबर है। ये हमें यहां पर सिद्ध करना, बस यही डायग्राम ये यहां पर बना हुआ है, ठीक, जो हमने ये रफ में बनाया वही सेम डायग्राम वहां पे बना हुआ है। अब देखो इसको कैसे करना है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर स्टार्ट करते हैं इसको करना, अगर इसमें आओ पहले, अगर ये हमारे पास टी एक बाहरी बिंदु है तो टीपी और टीक्यू हमारे पास क्या होंगे, बराबर होंगी। कह भी रहा है कि टीपी और टीक्यू खींची गई स्पर्श रेखाएं हैं, तो यहां से मैं स्टार्ट करता हूं लिखना, टीपी तथा टीक्यू स्पर्श रेखाएं, बिंदु टी से खींची गई स्पर्श रेखाएं, बिंदु टी से खींची गई स्पर्श रेखाएं, स्पर्श रेखाएं हैं। अगर टीपी और टीक्यू हमारे पास स्पर्श रेखाएं हैं तो यहां से हमें पता है कि ये टीपी जो होगा वो बराबर होगा टीक्यू के, ये बात तो पक्की कि टीपी और टीक्यू हमारे पास बराबर होंगे, ठीक। एक बात तो ये हो गई कि टीपी और टीक्यू हमारे पास बराबर होगा, ठीक, इससे तो कोई दिक्कत नहीं। टीपी और टीक्यू अगर बराबर होगा, एक बात और यहां पर ध्यान से समझो, ये तो बराबर होगा, इसको यहीं पे ऐसे छोड़ देते हैं, आगे काम लेंगे इसका। एक बात यहां फिगर में समझो, तो ये ओ से पी पर क्या है, ये एक प्रकार से हमारे पास लंब है, ये 90 डिग्री होगा, ठीक। ऐसे ही अगर यहां पर आओगे, इसको मिला लें तो ये भी 90 डिग्री होगा, ये भी 90 डिग्री होगा, ये भी 90 डिग्री होगा, पूरा कोण, पूरा कोण 90 डिग्री होगा, ये हमें बात पता है। ये 90 डिग्री होगा और ये भी 90 डिग्री होगा, क्योंकि ये स्पर्श बिंदु पर, ये हमारे पास स्पर्श रेखा पर लंब होती है, तो ये भी 90 और ये भी 90। तो अगर हम इसकी बात करें टीपीओ कोण की, टीपीओ की, तो कोण टीपीओ कितना होगा, 90 डिग्री के बराबर, ठीक। मैं लिखता हूं, बात समझो, अभी मैं लिख रहा हूं, मैंने लिखा आ, हम्म, हम्म, कोण टीपीओ या OPT लिख लो, उसकी कोई दिक्कत नहीं है, हम्म कोई दिक्कत नहीं, जिस जैसे चाहो उसे लिख। कोण OPT बराबर है हमारे पास 90 डिग्री की, ये बात तो हमें पता है कि कोण OPT जो है वो 90 डिग्री के बराबर है। अच्छा, OPT कोण किससे मिलकर बना है? OPT, OPT में दो कोण है, देखो एक कोण तो ये अंदर दिख रहा है, एक OPQ और एक तुम्हें दिख जाएगा TPQ। एक TPQ ये वाला कोण, देखो मैं लिखा देता हूं, इसको पहले हटाओ, मैं देखो कौन से दो कोणों से मिलकर बना है, एक तो TPQ ये वाला कोण, ठीक, और एक OPQ ये वाला कोण जो हमें निकालना भी है यहां से, उसको सिद्ध भी करना है। तो OPQ और TPQ से मिलकर बना है जो हमारे पास ये OPT कोण है। OPT मतलब कि ये वाला कोण जो है 90 डिग्री वाला, ठीक है, मैंने थोड़ा बड़ा कर दिया। अब देखो ये हमारे पास बड़ा, बड़ा किससे मिलकर बना है, TPQ और प्लस के TPQ हो गया और OPQ हो गया, कोण OPQ बराबर आ गया 90 डिग्री, ठीक। अब अगर यहां से हम इसको थीटा मान लें कि ये हमारे पास जो है OPQ ये थीटा है, ठीक, अंदर वाला कोण जो है ये हमने अगर थीटा मान लिया, OPQ को हमने थीटा मान लिया, लिख देते हैं यहाँ पर, लिख देंगे यहाँ पर लिख देंगे, तो TPQ बराबर क्या आ जाएगा, TPQ बराबर आ जाएगा TPQ प्लस ये हमारे पास है थीटा बराबर 90 डिग्री, तो यहाँ से आ जाएगा TPQ बराबर 90 माइनस थीटा, ठीक। यहाँ पे हम लिख देते हैं माना जो हमारे पास OPQ है, Q, OPQ था ना ये, ये Q का है, लिखो यहाँ OPQ, ये OPQ जो है इसको हमने थीटा मान लिया, ठीक, हमने OPQ को थीटा मान लिया, ये हमारे पास TPQ बराबर आ गया 90 डिग्री माइनस थीटा। अब चलो अब आगे समझो बात, हमें क्या प्रूव करना है, PTQ बराबर 2 टाइम्स ये आएगा OPQ के। अब आओ इस त्रिभुज में, कौन से त्रिभुज में, ये हमारे पास जो त्रिभुज है TPQ, जो ये पूरा त्रिभुज है, तो TPQ पूरा त्रिभुज। अच्छा एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, एक बात और छूट गई कि ये जो भुजाएं ये बराबर होंगी, ये दोनों भुजाएं बराबर होंगी। तो अगर हमारे पास ये 90 माइनस थीटा कौन सा कोण आया है, ये आया TPQ, TPQ ये वाला कोण आया है 90 माइनस थीटा, ये वाला कोण 90 माइनस थीटा है। तो यहां पर ये वाला जो कोण होगा, ये वाला इधर वाला, ये भी 90 माइनस थीटा होगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है ये सामने वाली भुजाएं, इसके सामने भुजा का कोण ये और इसके सामने भुजा का कोण ये, दोनों इक्वल होंगे। तो ये अगर 90 माइनस थीटा आया तो ये भी 90 माइनस थीटा होगा। ये हमें पता है कि अगर दो समान, ये हमारे पास दोनों इक्वल भुजाएं तो इन दोनों भुजाओं, समांतर भुजाएं, तो समांतर भुजाओं के जो ये, ये दोनों समान भुजाएं, क्योंकि दोनों की लंबाइयां बराबर है, टीपी और टीक्यू बराबर है। तो अगर ये हमारे पास लंबाई में बराबर भुजाएं हैं तो इनके सामने वाले कोण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो टीपी के सामने वाला कोण और टीक्यू के सामने वाला कोण दोनों बराबर होंगे। अब मैं ये त्रिभुज ले रहा हूं टीपीक्यू में, लिखता हूं मैं त्रिभुज त्रिभुज टीपीक्यू में, त्रिभुज टीपीक्यू में क्या लिखोगे? त्रिभुज टीपीक्यू में देखो अगर, तो ये तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होगा, क्योंकि त्रिभुज है टीपीक्यू में, तो तीनों कोणों का योग कितना होगा? 180 डिग्री। मैं लिख रहा हूं यहां पर, तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होगा। कौन कौन से? एक तो हो गया टीपीक्यू, टीपीक्यू, या मैं पहले ये वाला कोण लिख लेता हूं, पीटीक्यू वाला, पीटीक्यू प्लस टीपीक्यू और टीक्यूपी, टीक्यूपी, ये बराबर होगा 180 डिग्री के। अब हमें इसको तो छोड़ दो, पीटीक्यू, टीपीक्यू देखो, टीपीक्यू कितना निकाला है? 90 minus theta plus TQP, TQP वो भी तो 90 माइनस थीटा, ये भी 90 माइनस थीटा, यहाँ पे लिख दो ना, यहीं पे नीचे लिख भी देते हैं, इसी प्रकार लिख देते हैं, इसी प्रकार कोण टीक्यूपी ये भी 90 माइनस थीटा होगा। ये तो पता है ना, अभी बताया कि ये भुजाएं और ये भुजाएं इक्वल हैं, तो इसके सामने वाला कोण इसके सामने वाले कोण के इक्वल होगा। तो इसका सामने वाला कोण 90 माइनस थीटा आया तो ये भी 90 माइनस थीटा होगा। तो टीपीक्यू आया था हमारे पास 90 माइनस थीटा, तो टीक्यूपी भी जो होगा वो भी क्या होगा? 90 माइनस थीटा। तो इसकी जगह भी यहां पर वैल्यू रख दो क्या? 90 माइनस थीटा, यहां पर भी रख दिया 90 माइनस थीटा इक्वल टू आ गया 180 डिग्री। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। 90 90 हो गया 180, ये हमारे पास हो जाएगा पी टी क्यू, ये हो गया 180 degree, minus theta minus theta minus two theta बराबर 180 डिग्री। ठीक, 180 से 180 का काम खत्म, तो आ जाएगा पी टी क्यू बराबर आ गया टू थीटा उधर ले जाओ तो टू थीटा, थीटा हमने किसको माना था? थीटा हमने माना था ये ओ पी क्यू को, तो ओ पी क्यू रख दो इसकी जगह, आ गया ओ पी क्यू। यही तो सिद्ध करना है, two times P T Q जो है वो two times O P Q के बराबर है, ये सिद्ध हो गया, प्रूव हो गया। क्लियर? मैं इसको भी एक बार रिपीट करता हूँ तीनों, क्योंकि अच्छे क्वेश्चन है तभी मैंने दोबारा दोबारा तीनों क्वेश्चन रिपीट करे हैं। ये भी क्वेश्चन देखो एक बार क्या किया मैंने इन क्वेश्चन में, अगर देखो तो क्वेश्चन बिल्कुल छोटा सा है लेकिन पूरा दिमाग लगेगा। मैंने क्या किया, मैं एक बार ये डायग्राम फिर से देखो तुम्हें समझा देता हूं ताकि आपको आसानी से क्लियर हो जाएगा। बस इतना ही बचा है, लास्ट है ये क्वेश्चन, ये समझ लो बस क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन में क्या कह रहा था, कह रहा था कि केंद्र ओ वाले वृत्त की बा बिंदु टी से दो स्पर्श रेखाएं टीपी और टीक्यू खींची है। ओ वाले केंद्र से ये टीपी और टीक्यू दो स्पर्श रेखाएं खींची है। अगर ये दो स्पर्श रेखाएं, सबसे पहले इसी में समझ लो, दोनों स्पर्श रेखाएं हैं तो ये लंबाई और ये लंबाई बराबर होगी। तो इस, इस भुजा के सामने वाला कोण ये कोण और इस भुजा के सामने वाला कोण ये कोण, ये दोनों इक्वल भी होंगे क्योंकि ये दोनों लंबाइयां बराबर है, तो इसके सामने वाला कोण ये और इसके सामने वाला कोण ये। मतलब यहां से तुम लिख सकते हो कि ये हमारे पास टी पी क्यू जो होगा T P Q, T P Q वो बराबर होगा, टी पी क्यू बराबर होगा टी क्यू पी के, कोण T P T Q P के, टी क्यू पी के, ठीक। ये बात तो मैंने लिख दी। अब आओ, ये क्योंकि स्पर्श बिंदु है पी और क्यू, तो ये हमारे पास कितना होगा, ये 90 होगा। अगर हम इसको भी केंद्र से मिला दें तो ये भी हमारे पास 90 होगा, ये 90, ये 90, ठीक। ये इसको हमने थीटा मान लिया था कि इसको थीटा है, पूरा 90 है, इतना थीटा है, तो ये वाला कितना बचा, ये वाला कोण बचा 90 माइनस थीटा। ये बात तो पता है कि ये वाला कोण थीटा है, पूरा 90 है, तो 90 से अगर इतना कम कर दे तो ये वाला मिल जाएगा 90 माइनस थीटा, तो ये 90 माइनस थीटा, ये 90 माइनस थीटा है, तो हमने अभी लिखा यहाँ पे ये क्या है, टी पी क्यू तो लिखा है 90 माइनस थीटा, ये 90 माइनस थीटा है, तो ये भी हमारे पास क्या हो गया टी क्यू पी, ये भी 90 माइनस थीटा हो जाएगा। तो वही चीज हमने लिख दी कि T P Q ninety minus theta आया तो टी क्यू पी भी जो होगा वो भी 90 माइनस थीटा होगा, तो ये दोनों 90 माइनस थीटा हो गए, ठीक। अब हमें पता है कि त्रिभुज, ये पूरा त्रिभुज मैंने ले लिया, इसको हटाते हैं फिर से मैं एक बार, ये पूरा त्रिभुज कौन सा, टी पी क्यू, इस पूरे त्रिभुज में तीनों कोणों का योग, इस कोण, इस कोण और इस कोण का योग 180 डिग्री होगा। देखो P T Q, T Q P, T P Q, ये तीनों को मिलाकर 180 डिग्री लिखा। ये हमने 90 माइनस थीटा निकाला, ये भी 90 माइनस थीटा निकाला, ये हमें ज्ञाती करना था, इसकी जगह वैल्यू रख दी, 2 थीटा के बराबर आ गया, थीटा की जगह हमने माना ही था वो, वो हमने लिख दिया, ठीक। तो याद रखना ये हमारे पास 90 है, इसको हमने थीटा माना ही है, और ये भी हमारे पास 90 है, और ये कोण आपके पास जो है, ये कोण और ये कोण इक्वल है, ठीक, बस याद रखना, ठीक है। तो यही हमारे पास क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्लियर है सभी को ये बात? तो ये तीन क्वेश्चन जो लॉन्ग वाले हैं, इनको क्वेश्चन को जरूर तुम एक बार फिर से लगाना, ठीक है। बाकी पीछे वाले तो आपने आसान क्वेश्चन थे, सॉल्व हो जाएंगे। तो बस इतना ही बड़ा था अपने पास वृत्त का वन शॉट। तो हम लोगों ने पीछे त्रिभुज का भी वन शॉट कंप्लीट कर लिया है, वृत्त का भी वन शॉट हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया, सर्कल का भी, ठीक। अगला वन शॉट जो आपका आएगा वो आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अभी प्रायिकता का भी बाकी है, सांख्यिकी का भी बाकी है, और वृत्त के क्षेत्रफल का भी तो बाकी है, वृत्त से संबंधित क्षेत्रफल का और पृष्ठ क्षेत्रफल वाले जो हमारे पास चैप्टर है। तो पहले वृत्त का क्षेत्रफल का करेंगे, वृत्त अभी पढ़ा है तो उसका क्षेत्रफल भी करना आसान रहेगा। पहले वृत्त से संबंधित जो क्षेत्रफल वाला हमारे पास वन शॉट है, इसके बाद वही कंप्लीट करेंगे। इसको आप प्रॉपर कंप्लीट कर लीजिएगा, ज़्यादा लंबा नहीं है, अप्रॉक्स हमें लग रहा है डेढ़ घंटे के अप्रॉक्स तो हो ही गया है इसमें टाइम, तो डेढ़ पौने दो घंटे का है, इसको आप अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा। मैंने सारे वो क्वेश्चन करा दिए हैं जो इंपॉर्टेंट है, मैंने सारे करा दिए, छोटे के अलावा हमने बड़े क्वेश्चन भी ज़्यादा लिए इसी वजह से, क्योंकि छोटे क्वेश्चन तो तुम लोग कर लोगे, ये लॉन्ग क्वेश्चन करना इंपॉर्टेंट है, इस वजह से प्रैक्टिस हो जाए। तो इन क्वेश्चन को एक बार मन से प्रैक्टिस कर लेना, सारे क्वेश्चंस लगा लेना। अगला वन शॉट आपको जल्द मिल जाएगा। क्लास को सारे लोग लाइक करना और कमेंट करके जरूर मुझे बताना कि किसने पूरा वन शॉट और कैसा लगा उसे वन शॉट, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।